नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स और आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है डिस्कशन का वो है time speed and distance. ये इसका Part - 2 वीडियो है। Part - 1 वीडियो में जितनी भी चीजें हमने सीखी थी वो यहां पर हम अप्लाई जरूर करेंगे, लेकिन इस Part - 2 वीडियो में कुछ नई चीजें मैं आपको बताना चाहता हूं। दो चीजें हमारे यहां पर इस Part - 2 वीडियो में नया जो हम सीखेंगे वो पहला है relative speed. ठीक है, relative speed के ऊपर आधारित प्रश्न हम देखेंगे इस वीडियो में, यानी कि सापेक्ष गति हमको कवर करना है इस वीडियो में। ठीक है, सापेक्ष गति, और साथ ही साथ हम यहां पर जो कवर करेंगे वो है Train, यानी कि रेलगाड़ी संबंधित प्रश्न भी हम देखेंगे इस वीडियो में, जो कि आपके सापेक्ष गति से ही रिलेटेड होता है। ठीक है, तो ये दो चीजें नए हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के ऊपर, इसके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक, तो पिछले वीडियो में जो हमने जहां पर छोड़ा था वहीं से मैं स्टार्ट करता हूं। कुछ प्रश्न जो है आपके पिछले वाले वीडियो के आधारित मैं यहां पर लूंगा और उसके बाद फिर इस वीडियो में जो नई चीजें पढ़ना है वो भी इसको कवर करेंगे। ठीक है, इस लेक्चर का पीडीएफ चाहते हो तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा Competition Community के वेबसाइट पर, और साथ ही साथ अगर आप यहां पर जो संडे को आपको प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड कराया गया था उसका आंसर कीज जो है वो भी आपको वेडनेसडे को मिलेगा, तो उसको भी आप Competition Community के वेबसाइट से मिल जाएगा आपको सारी चीजें। ठीक है, चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहे। फ्री ऑफ कॉस्ट आपका यहां पर बेस्ट क्वालिटी प्रिपरेशन चल रहा है फॉर SSC CGL एंड CHSL, आप इसका फायदा जरूर उठाइए। चलिए अब यहां से हम यहां पर क्वेश्चन देखते हैं, जहां पे मैंने छोड़ा था पिछले लेक्चर को वहीं से स्टार्ट करेंगे। Walking at 60% of its usual speed, a man reaches the destination 1 hour and 40 minutes late. What is the usual time to reach the destination? अपने मूल गति के 60% गति से चलने पर एक व्यक्ति अपने गंतव्य पर 1 घंटे और 40 मिनट देरी से पहुंचता है। तो मूल गति से चलने पर उस व्यक्ति को कितने घंटे लगेंगे, यानी समय कितना लगेगा, ये आपको बताना है कि एक्चुअल टाइम क्या है। देखिए सब यहां पर समझिए बात को कि यहां पर हमें यह पता है कि वो गंतव्य तक जा रहा है, यानी अपने डेस्टिनेशन पर जा रहा है, मतलब कि distance constant वाला केस बनेगा। डिस्टेंस जब भी कांस्टेंट होता है तो स्पीड जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है टाइम के। स्पीड क्या होता है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है टाइम के। अब देखिए स्पीड 1 अनुपात स्पीड 2 है तो क्या है ये, अगर ओरिजिनल स्पीड उसका 100 है तो अभी जो रिड्यूस्ड स्पीड है वो 60 होना चाहिए, क्योंकि वो अपने 60% स्पीड से चल रहा है। या फिर आप इसको डायरेक्टली इस तरीके से भी लिख सकते हैं 20 से काटकर कि ये जो रेशियो होगा ये पांच अनुपात तीन का बनेगा। 60% की स्पीड से चल रहा है, मतलब पहले अगर 100% एक्चुअल स्पीड उसका 100 है तो वो अभी 60 से चल रहा है या पांच अनुपात तीन के, ये उसका रेशियो हो जाएगा। ठीक है, ये पहली बात हो गई। अब यहां से यदि आप उससे पूछा जाए कि टी वन अनुपात टी टू बताइए क्या है, टाइम वन अनुपात टाइम टू बताइए। जब भी स्पीड यानी कि distance constant होता है तो स्पीड और टाइम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये हमने भरपूर मात्रा में देखा था, तो टाइम का रेशियो तीन अनुपात पांच हो जाएगा। अब आप खुद ही बताइए कि एक्स्ट्रा इसे 2 यूनिट ज्यादा लग रहा है और 2 यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है 1 घंटा 40 मिनट। 1 घंटा 40 मिनट का मतलब क्या हुआ, 1 घंटे का मतलब 60 मिनट होता है, 60 प्लस 40 करोगे मतलब यहां उसे 100 मिनट एक्स्ट्रा लग रहे थे, 100 मिनट्स एक्स्ट्रा।
ठीक, अब आप बताइए कि एक्चुअल टाइम कौन सा है, क्योंकि हमें निकालना है एक्चुअल टाइम। तो जो एक्चुअल स्पीड है, एक्चुअल स्पीड के करस्पॉन्डिंग जो टाइम होगा वही तो एक्चुअल स्पीड, मतलब एक्चुअल टाइम होगा। ये 100 जो है एक्चुअल स्पीड है, 100%, 100% जो है वो एक्चुअल स्पीड है। तो इसके करस्पॉन्डिंग जो एक्चुअल टाइम होगा वो ये वाला होगा 3 यूनिट वाला, क्योंकि ये S1 के करस्पॉन्डिंग है तो यहाँ T1 के करस्पॉन्डिंग होगा। अब 3 का वैल्यू बताइए क्या है, अगर यहाँ पे 50 गुना हुआ तो यहाँ पर भी 50 गुने करना पड़ेगा, क्योंकि रेशियो है तो 50 गुने करोगे तो 150 मिनट लगेगा। 150 मिनट का मतलब क्या हुआ, 120 का मतलब 2 घंटे होते हैं, तो 2 घंटे, 2 घंटे और 30 मिनट एक्स्ट्रा लगेगा, या फिर आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं 2.5 घंटे, ठीक है, टू एंड हाफ आवर्स लिख सकते हैं कि नहीं। ठीक, ये बात समझ में आ गई कैसे हम इसको कन्वर्ट कर रहे हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो वैल्यू दिया हुआ है, यहाँ पर जो वैल्यू हमें दिया हुआ है, इस वैल्यू को कैसे हम कन्वर्ट कर रहे हैं 2.5 घंटे में। अगर ये 150 मिनट है, मिनट को आवर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, बटे 60, तो इसको आप 60 से भाग देंगे तो 5/2 आएगा, यानी कि 2.5 घंटे लगेंगे। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर है। चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। सेम पैटर्न के सवाल, यानी पूरा का पूरा ये कॉन्सेप्ट जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ये सारी मैंने पिछले वीडियो में कवर करके रखा हुआ है, तो यहां पर मैं कुछ नई बातें नहीं बताऊंगा, फिर से रिपीट नहीं करूंगा। इसको आप पिछले वीडियो में इसका थ्योरी पार्ट देख सकते हैं। चलिए अब यहां दिया हुआ है a truck covers a distance of 384 kilometre at a certain speed. If he reduce the speed by 16 kilometre it will take 2 hours more to cover the same distance, 75% of the original distances. देखिए एक ट्रक जो है निश्चित दूरी को तय कर रहा है जो कि है 384 किलोमीटर। इस दूरी को तय करने करता है, ठीक है, और यदि वो अपनी मतलब की स्पीड को 16 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कम कर देता है तो उसे दूरी तय करने में, दूरी तय करने में 2 घंटे का समय अधिक लगता है। मूल गति का 75% आपको बताना है। अब देखिए ये सवाल जो है इसको डायरेक्टली सॉल्व करने जाओगे एक्स वगैरह लेकर तो टाइम काफी लगेगा। इस तरीके के सवाल में आपको चौकन्ना रहना है, आप ऑप्शंस का डायरेक्टली यूज करिए। ये जो ऑप्शंस है ये आपको 75% दिया हुआ है, अगर 75% गति ये है तो आप 100% बताइए, यानी एक्चुअल गति क्या होगा, 75 से बांटना होगा और आपको यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी 3/4 से डिवाइड करना होगा। मतलब डायरेक्टली ओरिजिनल जो इसका स्पीड होना चाहिए वो ये पैंतालीस बटा पचहत्तर इंटू इतना करोगे, यानी कि ये पंद्रह बटे मतलब तीन बटे चार होगा ना, ये 75% का मतलब क्या होता है, ये होता है 3/4। मतलब डायरेक्टली मैं इसको 3/4 से डिवाइड करके ये देख सकता हूं कि ओरिजिनल स्पीड क्या होगा। तो अगर मैं इसे 3/4 करूं तो 60 हो जाएगा, इसे 3/4 करूं तो यहाँ पर 72 आएगा स्पीड, इसे 3/4 करूं तो यहाँ पर 64 स्पीड आएगा, इसे 3/4 करूं तो यहाँ 56 ओरिजिनल स्पीड आएंगे। तो ये सारे जो चारों स्पीड है ये इसके ओरिजिनल स्पीड है। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। अब समझिए यहां से सवाल में बोल रहा है कि अगर वो सोलह प्रति 16 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से इसके स्पीड को कम करता है तो 2 घंटे का डिफरेंस आता है। अब बताइए इसमें, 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 इसमें यदि मैं 16 किलोमीटर से कम करूं तो यहां 40 आएगा, यहां पर 48 आएगा, यहां पर आपका 6 और 56 आएगा, यहाँ पर आपका 44 आएगा। अब आप यहाँ पर स्मार्टली ऑप्शंस को चूज करिए। स्मार्टली ऑप्शंस को चूज करने का मतलब है आपको यहाँ पर जो है 384 का किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करना है, ठीक। और टाइम का मतलब होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। तो आप ऐसे टाइम को चूज करिए, ऐसे स्पीड को चूज करिए कि इन दोनों वैल्यूज से इसको बांटने पर 2 घंटे का समय लगना चाहिए। तो देखिए यदि मैं इसे 60 से काटने जाऊं तो डेसिमल वैल्यू आएगा, 60 से काटने जाऊं तो डेसिमल वैल्यू आएगा। तो ऐसे ऑप्शन से बचिए जिसमें डेसिमल वैल्यू आ रहा है। यदि मैं इसको 56 से काटने जाऊं तो यहां पर 7 आ रहा है, 7 से यदि मैं काटूं तो यहां पर ये पूरी तरह से नहीं कटेगा। तो ऐसे फ्रैक्शनल वैल्यू से बचिए, पहले डायरेक्टली उस पर अटैक करिए जो इसको पूरी तरह से काटे। यदि मैं 48 और 64 लेता हूं, 48 और 64 लेता हूं तो यहां पर बात बन सकती है, फ्रैक्शन नहीं आ रहा है, इसमें भी एक 7 छुपा हुआ है, 7 इसको पूरी तरह से नहीं काट रहा है। तो मैं डायरेक्टली एक बार 48 और 64 से, देखिए स्मार्टली आपको यहां पर ऑप्शन चूज करना है, टाइम इसी से बचेगा आपका एग्जाम में। 48 और 64 से यदि मैं इसको काटूं, पहले एक बार 48 से काट लेते हैं और 384 को एक बार 64 से काट लेते हैं, ठीक। दोनों से काट के देखते हैं कि वैल्यू are कितना रहा है। यदि मैं इसको 16 से काटूं तो 16 से काटने पर ये वाला जो वैल्यू है ये आपका 24 बनेगा, दो बार 32, 32 के बाद आपका 64 आ रहा है, 24 बार कटेगा, ठीक है, और ये 3 बार, और 3 से इसको काटने पर इसको 8 घंटे का समय लग रहा था। ये टाइम है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, जब ये ओरिजिनल यानी ये रिड्यूस्ड वाले चाल से चले तब। अगर मैं इसको एक बार और काटूं 16 से तो 24 यहाँ पे, 4 यहाँ पे, 4 से काटने पर 6 घंटे आ रहे हैं। अब आप खुद ही देखिए कि ओरिजिनल चाल से चलने पर 6 घंटे लगते हैं और रिड्यूस चाल से चलने पर 2 घंटा एक्स्ट्रा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। और सवाल में तो यही दिया ना कि 2 घंटा एक्स्ट्रा लगते हैं। तो देखिए आपको स्मार्टली ऑप्शन को चूज करना है, ये जो सी ऑप्शन है यही वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक। अगर आप इसको पूरा का पूरा सॉल्व करने जाए तो यहां पर काफी कैलकुलेटिव सवाल बन जाएगा और आपको यहां पर वैल्यूज जो है वो डायरेक्टली सारे दिए भी नहीं हुए, तो कैलकुलेट करने में आपको टाइम लगेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर पूरा कैलकुलेट करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूं कैसे कैलकुलेट होगा, ठीक है। इतना तो आपको करना होगा और पूरा का पूरा कैलकुलेशन यदि करना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से इक्वेशन बनेगा, 384 divided by x minus x minus sixteen है ना, यानी कि 16 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आप इसको कम करेंगे। यहां पर इसे 2 घंटा ज्यादा लगता है। तो देखिए अगर मान लेते हैं कि मूल चाल उसकी x है, मूल चाल यदि x है तो वो x इन सभी में से कोई एक ऑप्शन होगा क्योंकि 75% उसका इतना है, तो एक्चुअल x का वैल्यू ये रहेगा। और जब आप 16 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से इसकी स्पीड को कम करते हैं तो x माइनस सिक्सटीन इसका स्पीड हो जाएगा। तो टाइम इतना लगेगा, टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। या फिर आपको क्या करना होगा, 384 डिवाइडेड बाय x करना होगा। यहां पर इन दोनों का जो डिफरेंस है वो 2 घंटे का आ रहा है। अब आप बताइए इसको सॉल्व करने जाएंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन लगेगा, तो यहां पर भी आपको यहां पर स्मार्टली चूज करना पड़ेगा एक ऐसा ऑप्शन जो इंटीग्रल वैल्यू दे। वही हम यहां पर कर रहे हैं कि डायरेक्टली हम यहां पर इसका एक ऐसा ऑप्शन चूज कर रहे हैं जो इन दोनों को काटने पर इंटीग्रल वैल्यू दे। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं।
Travelling at 60 kilometre per hour, a person reaches the destination on time. He covers 60% of the journey in two-fifths of the time. At what speed should he travel to cover the remaining journey at the remaining journey so that he reaches the destination right on time? देखिए 60 किलोमीटर प्रति घंटे की यात्रा के गति से जो यात्रा कर रहा है एक व्यक्ति निश्चित गंतव्य पर अपने समय पर पहुंच जाता है। यदि वह यात्रा का 60% दो बटे पांच समय में पूरा करता है तो शेष को पूरा करने के लिए कितने की आपकी यात्रा की मतलब गति क्या होनी चाहिए किलोमीटर प्रति घंटे में, यह हमें ज्ञात करना है ताकि वह गंतव्य पर सम, सही समय पर पहुंचे। देखिए सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं। आपको क्या दिया है कि आपको यह दिया हुआ है कि अगर वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इतने के स्पीड से चले तो वो टाइमली पहुंच जाएगा। आपको टाइम नहीं दिया, बस ये दिया है कि दो बटे पांच हिस्से में यदि वह 60% कवर करता है तो रिमेनिंग के लिए उसका स्पीड क्या होना चाहिए। अब देखिए समझिए यहां से कि यहां पर हो क्या रहा है। अब देखिए सपोज करिए कि यहां पर टाइम दिया नहीं था तो मैं टाइम को मान लेता हूं पांच घंटे, टाइम को मैं मान के चलता हूं पांच घंटे। क्यों मैं पांच घंटे मांग रहा मान रहा हूं? क्योंकि यहां पर दो बटा पांच है, दो बटे पांच है, तो आपको कहीं ना कहीं पांच से यहां पर बांटना पड़ेगा। मतलब समझिए अगर मैं इस टाइम का दो बटे पांच हिस्सा निकालूं, दो बटे पांच इंटू पांच करोगे तो कितना आ जाएगा, दो घंटे आ जाएगा कि नहीं आएगा, दो घंटे आ जाएगा कि नहीं आएगा। अब देखिए टू आवर्स में, दो घंटे में वो जो है सिक्सटी परसेंट डिस्टेंस कवर कर रहा है। अब एक्चुअली आप बताइए डिस्टेंस है कितना, डिस्टेंस बराबर होता है speed multiplied by time. Speed कितना है, साठ है, और पूरा का पूरा टाइम हमने जो माना है ये हमारा टाइम हमने माना हुआ है पांच घंटे। तो अगर मैं इसको पांच से मल्टीप्लाई करूं तो ये बन जाएगा तीन सौ किलोमीटर। तीन सौ किलोमीटर बनेगा कि नहीं, मतलब यहां से शुरू से लेकर आखिरी तक यदि हम चलें तो ये तीन सौ किलोमीटर बन जाएगा, करेक्ट। अब ये बोल रहा है कि ये दो घंटे में इसका साठ प्रतिशत डिस्टेंस ही कवर करता है, सिक्सटी परसेंट डिस्टेंस ही कवर करता है। अब आप बताइए सिक्सटी परसेंट हुआ तो क्या हुआ, यदि मैं इसका सिक्सटी परसेंट निकालूं, थ्री हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट निकालूं तो थ्री हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट कितना होता है भाई, इसका सिक्सटी परसेंट हो जाता है एक सौ अस्सी किलोमीटर। मतलब ये देखिए दो घंटे में ये साठ प्रतिशत डिस्टेंस यानी एक सौ अस्सी किलोमीटर कवर करके रखा हुआ है। मतलब यहां से यहां तक एक सौ अस्सी किलोमीटर जहां तक होगा एक सौ अस्सी किलोमीटर का दूरी जो है कवर हो गया। तो अब आपसे पूछा जा रहा है ये जो रिमेनिंग पार्ट है, इस रिमेनिंग पार्ट में उसका स्पीड क्या होना चाहिए। तो अब रिमेनिंग पार्ट कितना हुआ, ये तो एक सौ बीस किलोमीटर होगा, और एक सौ बीस किलोमीटर में आपके पास टाइम जो बचे हुए हैं वो तीन घंटे बचे हुए हैं, क्योंकि दो घंटे गुजर चुके, अब कवर करने के लिए आपके पास तीन घंटे और हैं। तो एक सौ बीस डिवाइडेड बाय तीन ये हमारी स्पीड होगी, क्योंकि स्पीड होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम, यानी यहां से जो आपका स्पीड बनेगा वो हो जाएगा चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। आसान सा सवाल है, ठीक है, बस आपको समझना है कि यहाँ पर दिया क्या हुआ है। तो कुछ वैल्यूज जो है वो यहाँ पर एज्यूम करने पड़ेंगे, जैसे कि पांच घंटे, जो पांच घंटे जो है वो सवाल में दिया नहीं हुआ है, तो आपको एज्यूम करना पड़ेगा, या फिर आप इसको डायरेक्टली एक्स लेकर भी सॉल्व कर सकते हैं, बट उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। आप जैसे ही पांच मानेंगे तो पूरा का पूरा डिस्टेंस तीन सौ हो जाएगा। तीन सौ का साठ प्रतिशत एक सौ अस्सी किलोमीटर होता है, एक सौ अस्सी किलोमीटर कवर हो गया तो बचा हुआ एक सौ बीस है, और इस एक सौ बीस किलोमीटर को कवर करने के लिए आपके पास तीन घंटे, एक सौ बीस बटे तीन करोगे तो यहाँ पर चालीस किलोमीटर प्रति घंटे का आपका स्पीड आ जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला सवाल दिया हुआ है, two cars travel at the same distance starting from 10 AM and 11 AM respectively on the same day. They reach their common destination at the same point. If the first car traveled for at least 6 hours, the highest possible value of the percentage by which the speed of second car should exceed the first car. देखिए बहुत अच्छा सवाल है और सिंपल सवाल भी है, इसको समझने की कोशिश करिए करना क्या है। दो कार जो है क्रमशः, ठीक है, ये 10 बजे एक निकलता है सुबह और 11 बजे एक दूसरा जो है एक ही जगह पे से निकलते हैं, यात्रा करना शुरू करते हैं। वे एक ही समय में अपने समान गंतव्य पर पहुँचते हैं, मतलब एक ही टाइम पर ये पहुँचते भी है। साथ में दिया हुआ यदि पहला वाला जो है, पहले वाले कार के बारे में दिया है कि वो 6 घंटा की यात्रा करता है, तो प्रति, प्रति घंटे जो है आपको दूसरे वाले का उच्चतम संभव क्या उसकी गति हो सकती है, दूसरे कार की गति पहले कार से अधिक कितना प्रतिशत हो सकता है। ये प्रतिशत है एक्चुअली, प्रतिशत होगा यहाँ पे, ठीक है। तो प्रतिशत का उच्चतम संभव ज्ञात करिए कि दूसरे कार की गति से पहली कितनी अधिक हो सकती है, मतलब परसेंटेज इंक्रीज आपको निकालना है कि दूसरे वाले कार का कितना ज्यादा, ज्यादा हो सकता है as compare to first car. देखिए सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ से दिया हुआ है कि 10 बजे निकला था एक गाड़ी, दूसरे गाड़ी जो है यहाँ से 11 बजे निकली थी। मतलब देखिए पहले वाले टाइम वन की बात करूँ मैं, पहले वाले टाइम वन की बात करूँ तो पहला वाला जो टाइम है वो यहाँ से यहाँ तक, मतलब यहाँ से जो स्टार्ट किया पॉइंट ए से और यहाँ पर जो पहुँचा पॉइंट बी में, इस पहली गाड़ी को जो टाइम लग रहा है वो है 6 घंटे, 6 आवर्स, ठीक। दूसरे वाला गाड़ी जो है, यानी कि ये जो पहला कार था जिसको टी वन लगा वो 10 बजे निकला था, दूसरी गाड़ी जो सेकंड टाइम लगाएगा वो 11 बजे निकलेगा। अब आप समझिए यहाँ से कि यहाँ से यहाँ जाने में अगर पहले गाड़ी को 6 घंटे लगे और ये दोनों के दोनों यहाँ पर बराबर समय पर ही पहुँच रहे हैं, मतलब दूसरे वाले को जो टाइम लगना चाहिए वो 5 घंटे का टाइम लगना चाहिए, 5 आवर्स, ठीक है। अगर यहाँ पर ये और ज्यादा तेजी से चले, इससे ज्यादा तेजी से चले तो 5 घंटे से कम टाइम लगेगा और दोनों एक साथ नहीं पहुँचेंगे, सेकंड वाला कार और जल्दी पहुँच जाएगा। मतलब इससे ज्यादा तेज वो नहीं चल सकता। मतलब मैक्सिमम यदि हम देखें तो टाइम 1 और टाइम 2 का अनुपात जो है वो हो सकता है छह अनुपात पांच। इसका मतलब अगर टाइम का रेशियो ये है तो स्पीड 1 अनुपात स्पीड 2 का जो रेशियो होगा वो पांच अनुपात छह होगा, इससे ज्यादा रेशियो नहीं बन सकता और इससे ज्यादा प्रतिशत भी आप नहीं बढ़ा सकते। तो आप बताइए परसेंटेज इंक्रीज मैक्सिमम कितना हो सकता है? 5 में 1 बढ़ रहा है, 5 में 1 बढ़ने का मतलब 20%। क्लियर, बात समझ में आई? परसेंटेज इंक्रीज का फॉर्मूला याद है कि नहीं? यहाँ पर इंक्रीज कितने का हो रहा है? एक का इंक्रीज हो रहा है इन दोनों में, एक का इंक्रीज हुआ किसमें? 5 में, तो मल्टीप्लाइड बाय 100 करोगे तो कहीं ना कहीं 20% ही तो इंक्रीज हो रहा है, यानी इससे ज्यादा इंक्रीमेंट कर नहीं सकते क्योंकि इससे ज्यादा इंक्रीमेंट से ये गाड़ी जो है सेकंड वाली और जल्दी पहुँच जाएगी। और आप यहाँ पर देख रहे हैं कि इनके बीच में बस 1 घंटे का डिफरेंस है, तो 6 घंटे से इसे 5 घंटे का समय ही लगना चाहिए, ठीक, क्योंकि दोनों एक साथ अपने गंतव्य पर पहुँच रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए यहां से मैं आपको लेके चलता हूं कुछ नए कॉन्सेप्ट की ओर। अभी तक जितने भी सवाल हम देख रहे थे उसमें एक ही गाड़ी चल रही थी और एक ही गाड़ी का एक ही स्पीड था, लेकिन अब हम यहां पर साइमल्टेनियसली यानी कि एक साथ दो दो गाड़ियां जब चलती है तो इसके दो केस बनते हैं। एक जो वो विपरीत दिशा में चलते हैं, मतलब एक अगर लेफ्ट टू राइट चल रहा है तो दूसरा राइट टू लेफ्ट चलेगा, या फिर दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में हो सकता है, एक लेफ्ट टू राइट चल रहा है तो दूसरा भी लेफ्ट टू राइट चलेगा। ऐसे केसेस में relative speed होता है। ये relative speed एक दूसरे के तुलना में होती है। जैसे कि for example when two objects are moving in opposite direction, जब दो वस्तुएं विपरीत दिशाओं में चल रही है। फॉर एग्जांपल इस तरीके से यदि आप देखें, पहली वस्तु जो है वो स्पीड वन से लेफ्ट टू राइट चल रहा है, दूसरी वस्तु जो है स्पीड टू से राइट टू लेफ्ट चल रहा है। ऐसे केस में सापेक्ष गति लगती है। आप जब Train में कभी-कभी सफर किए होंगे तो आप यहां पर अनुभव भी करते होंगे कि जब आप इस गाड़ी पर बैठे हुए हैं तो ऐसा लगता है कि सामने वाली गाड़ी काफी तेजी से चल रही है। इसलिए होता है क्योंकि इसकी गाड़ी की जो गति है वो आपके रिलेटिव में स्पीड वन प्लस स्पीड टू होती है। मतलब आपका स्पीड तो रहता ही रहता है, वो स्पीड भी एडअप होके आपको ऐसा लगता है कि दोनों का स्पीड जुड़ गया। जैसे अगर ये 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, ये 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, तो जब आप यहाँ बैठे रहेंगे तो ये दोनों का जो relative speed बन जाएगा वो 180 किलोमीटर यानी 100 प्लस 80 हो जाएगा। तो आप इस चीज का नोट बना के रखिए कि relative speed यानी कि जो सापेक्ष गति है, सापेक्ष गति का फॉर्मूला जो होता है जब ये विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं, ठीक है, विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो यहां पर जो वैल्यू होता है वो S one plus S two होता है। इस चीज का आप नोट बना के रखेंगे, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं कि जब ये सेम डायरेक्शन में चलेंगे तब क्या होगा। यानी कि सेम डायरेक्शन का मतलब होता है एक ही दिशा में, समान दिशा में। तो जब दोनों वस्तुएं एक ही दिशा में चल रहे हैं, इस केस में क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लेते हैं। तो अगर ये दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, जैसे कि S1 यानी कि लेफ्ट से राइट चल रहा है एक गाड़ी, तो दूसरी गाड़ी भी लेफ्ट टू राइट चल रही है। ऐसे केस में सापेक्ष गति जो है वो S1 minus S to हो जाता है, जिसमें कि हम मान के चलेंगे कि S1 जो है वो S2 से बड़ा है, ठीक है। तो इन कुछ बातों को आप नोट डाउन करके रख लीजिए कि अगर हम यहाँ पर सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो S1 minus S to होगा स्पीड, और अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो S1 plus S to होगा स्पीड, ठीक है। इस केस में आपको ध्यान ये रखना है कि आपका स्पीड वन जो है वो स्पीड टू से बड़ा होगा, क्योंकि अगर स्पीड वन बढ़ा नहीं है तो यहां पर जो इनके बीच का गैप है वो बढ़ते चल जाएगा, ये उसको ओवरटेक कैसे कर पाएगा। इसलिए जब भी सापेक्ष गति लिखते हैं तो S1 one minus S to लिखते हैं, बड़े से छोटे को माइनस किया जाता है, ठीक है। छोटा वाला जो है वो बड़े से माइनस होगा, S one minus S two, और एस वन जो है इसको हम बड़ा मानते हैं एस टू से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां से दिया हुआ है कि places A and B are 396 kilometre apart. Train X leaves from A for B and train Y leaves from B to A at the same time on same parallel track. Both meet in five and a half hours.
Speed of y is 10 kilometre more than speed of x, then what is the speed of y? देखिए यहां से आपको मैं बहुत सारी चीजें समझाऊंगा, पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए, एक बार हिंदी में भी पढ़ लीजिए। दो स्थान है ए बी जो कि थ्री, तीन सौ छियानवे किलोमीटर दूरी पर है। Train एक्स जो है वो ए से निकलता है बी की ओर, Train बी जो है बी से निकलता है ए के, और समान ट्रैक पर एक दूसरे, मतलब कि समान समय पर ये लोग एक दूसरे से छोड़ते हैं, उसी दिन छोड़ते हैं, ठीक है। और साथ में दिया हुआ है दोनों Train स-, समान समय होगा, यहां पर थोड़ा सा यहां टाइपिंग मिस्टेक है, समान ट्रैक पर नहीं होगा, समान समय पर होगा कि एक दोनों एक, एक साथ छोड़ते हैं। और साथ में दिया हुआ है दोनों Train जो है साढ़े पांच घंटे के बाद मिलती है। वाई जो है एक्स की तुलना में 10 किलोमीटर प्रति घंटे अधिक गति से चलती है, तो आपको बताना है कि वाई की गति क्या है किलोमीटर प्रति घंटे में, ये आपको बताना है, ठीक। देखिए यहां से जो है relative speed के सवाल मैंने लिए हुए हैं, तो पहले समझ लेते हैं relative speed होता क्या है। यहां से देखिए ए एक पॉइंट है, ए एक स्थान है, बी यहां पर दूसरा प्लेस है, तो सेकंड स्थान यहां पर दिया हुआ है। इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो है 396 किलोमीटर, इतनी दूरी है इन दोनों के बीच में। अब सवाल में दिया हुआ है स्पीड ऑफ एक्स जो है, यानी पहला वाला जो रेलगाड़ी है वो ए से निकल के बी की ओर जाता है, ठीक, ये आपको दिया नहीं है कितना स्पीड है। दूसरा रेलगाड़ी स्पीड वाई से जो है यहां से निकल के इधर की ओर जाता है। अब speed of Y minus of speed of X जो दिया हुआ है आपको, ये दिया हुआ है 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल, इतना दिया हुआ है कि नहीं, क्योंकि y की जो गति है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक है एज कंपेयर टू x। दूसरी बात, अब यहां से हमें यह समझना है कि दोनों रेलगाड़ियां आपस में कितने देर में मिलती है, साढ़े पांच घंटे में। तो देखिए यहां से आपको मैं एक चीज और बताऊंगा कि ये जो साढ़े पांच घंटे हैं, इसी साढ़े पांच घंटे में दोनों रेलगाड़ी एक साथ मिल जाती है। जैसे कि सपोज करिए, इसका मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि सपोज करिए यहां कहीं सी पॉइंट पर जाके ये मिलते हैं, इस पॉइंट पर जाके मिलते हैं सी पॉइंट पर, ठीक। तो जितने टाइम में ये जो y है यहां से यहां तक पहुंचेगा, टाइम जो y को लगेगा, और यहां से यहां तक जो टाइम x को लगेगा पहुंचने में, ये दोनों इक्वल होते हैं। टाइम x का इक्वल टू टाइम y होगा, और दोनों के दोनों एक साथ मिलते हैं कितने टाइम में, तो साढ़े पांच घंटे में। बात समझ पाई? मतलब एक तरीके से ऐसे समझे कि ये कोई काम है और इस काम ये है कि इन दोनों को ये पूरा का पूरा 396 किलोमीटर कवर करना है, तो ये एक साथ कवर कर रहे हैं। जितने टाइम में यहां से दोनों एक साथ निकले और एक साथ यहां पर मिलेंगे, तो जितना टाइम इसको यहां से यहां तक पहुंचने में लगा उतना टाइम इसको यहां से यहां तक पहुंचने में लगेगा, ठीक है। चलिए मैं यहां पर काफी धीरे आपको इस चीज समझा रहा हूं क्योंकि आपको समझना है, पहला सवाल है, ठीक है। हालांकि इतना समय आपको एग्जाम में नहीं लगेगा। डायरेक्टली आपको क्या करना है, speed of x plus speed of y देखना है। Speed of x plus speed of y क्या होता है, यानी कि अब relative speed लग रही है। क्यों मैं यहां पर ऐड कर रहा हूं, क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, एक ए से बी जा रहा है तो दूसरा बी से ए जा रहा है, ऐसे केस में स्पीड एड अप हो जाता है। दोनों ने मिलकर कितना दूरी तय किया, तो 396 तय किया, तो 396 डिवाइडेड बाय साढ़े पांच, फाइव पॉइंट फाइव, ये इसका स्पीड हो जाएगा। अब साढ़े पांच को मैं ग्यारह बटा दो भी तो लिख सकता हूँ, इलेवन बाई टू, ज्यादा आसान हो जाएगा कैलकुलेशन करने के लिए। तो मैं यहां पर क्या लिख देता हूं, ग्यारह बटे दो लिख लेता हूं, ठीक।
ग्यारह से काटोगे तो यहाँ पर छत्तीस आएगा, मतलब छत्तीस दूनी बहत्तर होता है, तो ये 72 किलोमीटर पर आवर यहाँ पर इसका स्पीड हो जाएगा। एक्चुअल सॉल्यूशन आपका बस इतना ही है, एक्चुअल सॉल्यूशन बस आपका इतना ही है, ठीक। ये सारी चीजें मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा हुआ है। आशा करता हूं कि ये जो मैंने बातें यहां पर बताई, ऑपोजिट डायरेक्शन में जब चलते हैं दो रेलगाड़ियां या कोई भी दो ऑब्जेक्ट, तो वहां पर स्पीड ऐड होता है, इस चीज का आप नोट बना के रखिए। तो देखिए अब आपको क्या निकालना है, वाई निकालना है। वाई निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों को जोड़ के आधा करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों को जोड़ोगे ये दोनों कट जाएंगे, ट्वाइस स्पीड ऑफ वाई आएगा जो कि यहां से हो जाएगा 82। दो से यदि मैं इसको काटूं तो 41 आ जाएगा, 41 सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। चलिए आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं यहां से। Two cyclist A and B start cycling at 21 kilometre per hour, 24 kilometre per hour towards each other. They meet after 1 hour and 12 minutes. How far were they from at the starting point? देखिए दो साइकिलिस्ट साइकिल सवारी है जो कि आपके 21 किलोमीटर प्रति घंटे 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं और वो एक घंटा और 12 मिनट में मिल जाते हैं। तो आपको बताना है कि प्रारंभ में उन दोनों के बीच की दूरी क्या थी। देखिए डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस होता है भाई स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। लेकिन जब ये दोनों साइकिल वाले जो हैं ये दोनों एक दूसरे के तरफ चल रहे हैं, मतलब ए यहां से स्टार्ट किया तो बी यहां से स्टार्ट किया, ये यहां से चल रहा है, यहां से चल रहा है, इसकी स्पीड 21 है तो इसकी स्पीड है पच्चीस, सॉरी चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है, इसकी भी किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है। तो आपको समझना होगा कि दोनों एक साथ इस दूरी को कवर करेंगे, मतलब स्पीड अब दोनों को ऐड करना होगा। दोनों को ऐड करने का मतलब 21 प्लस 24 ऐड करोगे तो 45 आ जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय जो टाइम लग रहा है। देखिए अगर आपने यहां पर इसको किलोमीटर पर आवर में डाला है तो टाइम को आवर्स में डालना जरूरी है। तो कितने घंटे लगे, एक घंटे बारह मिनट। एक घंटे बारह मिनट का मतलब क्या होता है, 72 मिनट लिख सकते हैं इसको, 72 मिनट। तो अगर मैं यहाँ 72 लिख रहा हूं ये गलत हो जाएगा, मिनट में है, डिवाइडेड बाय 60 करना पड़ेगा इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए। तो बताइए भाई कितना हो जाएगा, 45 से काटोगे, पंद्रह, पंद्रह से दोनों को काट देते हैं तो ये, अ, 3 बार कटेगा, 4 बार कटेगा, 4 से काटोगे तो 18 आ जाएगा, 18 इंटू 3 करोगे तो डिस्टेंस कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा 54 किलोमीटर पर आवर, ठीक। तो यहां से सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां पे बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, X Y Z travel from the same place with uniform speed of 4 kilometer per hour, 5 kilometer per hour, 6 kilometer per hour respectively in the same direction. Y starts 2 hours after X. How long after Y must Z start in order to overtake X at the same instant? तो देखिए यहां पर X, Y, Z तीन व्यक्ति है, एक स्थान से एक ही दिशा में क्रमशः 4 किलोमीटर प्रति घंटे, 5 और 6 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागना चालू करते हैं। Y जो है X के 2 घंटे के बाद चालू करता है और Z जो है Y के कितने समय के बाद चालू करना चाहिए ताकि वह X से आगे निकल जाए उसी समय पर जब Y भी इससे आगे निकलता है, ठीक है।
उसी पल यानी कि जैसे सपोज करिए यहाँ से क्या हो रहा है, एक्स वाई और जेड, एक्स वाई और जेड तीन लोग हैं, ठीक। एक्स की स्पीड जो है वो है चार किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड, वाई की जो स्पीड है वो है पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड, और जेड की जो स्पीड है ये है छह किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड, ठीक। एक ही पॉइंट से ये तीनों मिलते हैं और स्टार्ट करते हैं भागना, मतलब इस पॉइंट से भागना स्टार्ट होता है, इस पॉइंट से भागना स्टार्ट होता है। तो मान लेते हैं कि ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को मैं मान लेता हूं ए, ठीक, और इस डायरेक्शन पे उन लोग भागना चालू करते हैं, मतलब राइट साइड में। तो एक्स जब भागना स्टार्ट किया, सपोज करिए यहाँ से भागना स्टार्ट किया, तो दो घंटे तक एक्स भागता रहा, क्योंकि वाई जो है, वाई जो है इसके दो घंटे के बाद चालू करता है। तो आप बताइए दो घंटे में कितना भागेगा? अगर ये चार किलोमीटर एक घंटे में भाग रहा है, चार किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है, तो दो घंटे में आठ किलोमीटर भागेगा, मतलब यहाँ से जो डिस्टेंस हो गया ये आठ किलोमीटर हो गया कि नहीं, ठीक है। अब ये सारी चीजें जो है कई बार हो चुका है डिस्कशन, तो ये आठ किलोमीटर कैसे आया ये आपको समझ में आना चाहिए। चार इंटू चार, चार प्लस चार, क्योंकि दो घंटे ये भाग रहा है, ठीक है, या चार इंटू दो कर सकते हो। अब यहाँ से x इस इस पॉइंट पर रहेगा जो इधर भाग रहा होगा, y जो है वो यहाँ से इस डायरेक्शन में भाग रहा होगा, ठीक। अब जो टाइम लगेगा, कितने टाइम में इसको मीट करेगा, इसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। तो टाइम जो लगेगा वो हो जाएगा y की स्पीड माइनस x की स्पीड। Y की स्पीड है पांच माइनस x की स्पीड। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि भाई यहाँ पर अब relative speed लगेगा और ये लोग एक ही दिशा में चल रहे हैं, तो एक ही दिशा में चलने पर स्पीड माइनस होता है, तो पांच माइनस चार करोगे तो एक किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो जाएगी इनकी, ठीक। तो स्पीड जो है, speed of y with respect to x जो हो जाएगा ये हो जाएगा एक किलोमीटर प्रति घंटे, क्योंकि यहाँ से इसकी स्पीड पांच है तो इसकी स्पीड आठ है। relative speed की यदि बात करें, रिलेटिव डिस्टेंस की बात करें, तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस जो कवर करनी है वो है एक किलोमीटर, आठ किलोमीटर की। तो टाइम होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, मतलब आठ घंटे में ये लोग मिल जाएँगे, आठ घंटे में ये लोग मिल जाएँगे। अब देखिए यहाँ से आपको बहुत सारी चीजें समझ में आने लगी होगी कि आठ घंटे में मिलने का मतलब ये है कि ये भी आठ घंटे तक भागेगा, ये भी आठ घंटे तक भागेगा। ये आठ घंटे में four into eight, four into eight मतलब बत्तीस किलोमीटर कवर करेगा। ये आठ घंटे में फाइव इंटू एट मतलब कि चालीस किलोमीटर कवर करेगा, क्योंकि इसे आठ किलोमीटर ज्यादा कवर करना है। तो चालीस किलोमीटर कौन चल रहा है, वाई चल रहा है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि जेड को कितने देर बाद चालू करना चाहिए ताकि ये बराबर बराबर एक साथ ये लोग मिले, ठीक है। अब देखिए यहाँ से मैं कुछ चीजें आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से कुछ दूरी पर ये लोग मिलेंगे जहाँ पर एक्स भी पहुँच जाए और साथ में जेड भी पहुँच जाए, तीनों के तीनों यहाँ पर एक ही डिस्टेंस पे दूरी पर मिलेंगे। मतलब यहाँ से लेकर जहाँ ये लोग मिलने वाले हैं उसका डिस्टेंस तो सेम है। और जब भी distance constant होता है तो हमें पता है कि स्पीड जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम हो जाता है। मतलब देखिए y और z का जो स्पीड का रेशियो है वो है फाइव रेशियो सिक्स, तो y और z के टाइम का जो रेशियो होगा वो हो जाएगा y और z के टाइम का रेशियो हो जाएगा सिक्स इज टू फाइव। अब आपको दिया हुआ है कि y को आठ घंटे लग रहे हैं, मतलब ये छह बराबर आठ घंटे, तो बताइए z को कितना टाइम लगेगा, क्या हम निकाल सकते हैं इसका वैल्यू? अगर छह बराबर आठ घंटे है तो पांच बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ बटे सिक्स मल्टीप्लाइड बाय फाइव, मतलब इसका जो वैल्यू है वो यहां से तीन और यहां पे चार, मतलब ट्वेंटी बाय थ्री आ रहा है, ट्वेंटी बाय थ्री आर, ठीक। अब आप बताइए कि z को कितने देर के बाद चालू करना चाहिए, क्योंकि यहां पर देखिए y को तो खुद को y को आठ घंटे लगे यहां से यहां तक पहुंचने के लिए, आठ घंटे लग रहे हैं कि नहीं, और अगर y को आठ घंटे लग रहे हैं, z को तो इतना ही टाइम लगता है जो कि आठ घंटे से कम है। तो आपको यह बताना है कि तीनों के तीनों इकट्ठा वहां पहुंचे तो एक्चुअली z को थोड़ा देरी से स्टार्ट करना चाहिए, जो देरी किसके बराबर होगा, इस आठ घंटे और इसके डिफरेंस के बराबर, मतलब आठ माइनस बीस बाय तीन करने पर जो वैल्यू आ रहा है वो है चार बटा तीन घंटे। इतने देरी के बाद चार बटे तीन घंटे के बाद अगर z चालू करता है तो चार बटे तीन घंटे यहां चले गए, और z को उसे पकड़ने में केवल बीस बटे तीन घंटे लगेंगे। तो इन दोनों को जोड़ने पर आठ घंटे हो रहा है, तभी जाके ये तीनों के तीनों बराबर एक ही समय पर वहां पहुंचेंगे। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई? तो अगेन यहां पर मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पर बहुत सारी चीजें बताई है, हालांकि आपको एक्चुअली सॉल्व करने में इतना समय नहीं लगेगा। आप डायरेक्टली इसमें देख सकते हैं कि एक्चुअली जो इसको z को y को पकड़ने में जो टाइम लगेगा वो यहां पर आठ घंटे लग रहे हैं, और साथ में इनका स्पीड का अनुपात जो है वो पांच अनुपात छह है, तो ये छह अनुपात पांच टाइम लगेगा, और छह बराबर इसका आठ घंटे है तो पांच बराबर इतना होगा। और एक्स्ट्रा यहां पर क्योंकि आठ घंटे इससे एग्जैक्ट लगने चाहिए, y से जब स्टार्ट हुआ तब से आठ घंटे लगने चाहिए, तो आठ और बीस बटे तीन का डिफरेंस जो है चार बटा तीन, इतने देरी के बाद z को स्टार्ट करना होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। PU and Ahu Ayu are running on a sim, uh, circular track of diameter 28. Speed of PU is 48 and IU is 40 meters per second. They start from the same point at the same time in the same direction. When will they meet again for the first time? तो देखिए यहां से एक सर्कुलर ट्रैक के ऊपर आधारित प्रश्न है, सर्कुलर ट्रैक के ऊपर आधारित प्रश्न, जिसका व्यास 28 मीटर दिया हुआ है, 28 मीटर, मतलब ये जो है 28 मीटर्स का दिया हुआ है। ठीक, तो मेंसुरेशन का एक छोटा सा फॉर्मूला यहां पर यूज करना होगा, क्योंकि देखिए ये पीहू जो है वो 48 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से और आयु जो है वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्टार्ट करते हैं। एक ही बिंदु से स्टार्ट किए, मतलब अगर सपोज कि यहां से स्टार्ट किए तो एक ही बिंदु से दोनों स्टार्ट कर रहे हैं, तो पीहू का स्पीड जो है वो है 48 मीटर पर सेकेंड का, और आयु का जो स्पीड है वो है 40 मीटर पर सेकेंड का। अब देखिए यहां से ये लोग पहली बार कब मिलेंगे ये पूछा जा रहा है। जैसे ही ये स्टार्ट करेंगे, जैसे ही ये स्टार्ट करेंगे तो ये जो है पीयू थोड़ा सा आगे हो, हो जाएगी या फिर आयु से, क्योंकि आपको ये समझना होगा कि यहां से पीयू का स्पीड अगर ज्यादा है आयु से तो पीयू जो है इससे थोड़ा सा आगे हो जाएगी। ठीक है, और जैसे ही आगे होने के बाद आपको समझना होगा कि वापस इससे आयु को पकड़ने के लिए इतना पूरा दूरी जो है तय करना होगा, जो कि रिलेटिव दूरी है। और इतना पूरा दूरी का मतलब होता है इसका सरकमफ्रेंस, जो कि होता है टू पाई आर।
या जिसको हम पाई इंटू डी भी लिख सकते हैं। और क्योंकि अगर डायमीटर इतना है तो इस दूरी का जो डिस्टेंस हो जाएगा, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस का वैल्यू हो जाएगा twenty two by seven into diameter, जो कि है 28। तो यदि मैं इसे काटूं 7 से तो 4 बार कटेगा, मतलब 88 जो है, 88 मीटर का जो है इनका डिस्टेंस हो जाएगा। अब 88 टाइम जो लगने वाला है वो होगा डिस्टेंस 88। टाइम क्या होता है? डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। तो स्पीड यहाँ पर relative speed लगेगा, और क्योंकि सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो इन दोनों का डिफरेंस 8 होता है। 8 से इसको काटोगे तो 11 सेकंड लग जाएंगे। क्लियर? यहां तक समझ में आ गई बात है? बी जो है सवाल का सही उत्तर। आशा करता हूं ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है ए और बी जो है 15 किलोमीटर दूर है। When they travel towards each other, they meet after half an hour, and they when they and they meet two and a half hours later if they travel in the same direction. Faster of the two travels at speed of. तो ए बी जो है वो 15 किलोमीटर की दूरी पे दिया, वह दूसरे के एक दूसरे के ओर जब चलते हैं तो आधे घंटे में मिल जाते हैं, यानी हाफ एन आवर में मिल जाते हैं। लेकिन जब एक ही दिशा में चलते हैं तो 2.5 घंटे बाद मिलते हैं। मतलब आपको बताना है कि तदनुसार तेज चलने वा-, वाले व्यक्ति का गति क्या है, आपको बताना है। तो देखिए यहां से ए और बी, सपोज करिए ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट यहां पर बी है। ए और बी के बीच की जो दूरी है वो है 15 किलोमीटर की। कितने दूरी है? 15 किलोमीटर की। ये आपको दिया हुआ है। अब साथ में दूसरी बात जो दी हुई है वो ये दी हुई है कि जब दोनों एक दूसरे की तरफ मिलते हैं, चलते हैं तो आधे घंटे में मिल जाते हैं। तो सपोज करिए कि इसका स्पीड ए है और इसका स्पीड बी है। तो अगर ये दोनों एक दूसरे की तरफ चलते हैं तो ये स्पीड एड अप हो जाएगा, speed A plus speed B, और स्पीड होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम, जो कि आधे घंटे है। तो 15 डिवाइडेड बाय आधा घंटे करोगे तो यहां पर 30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आ जाएगी, relative speed 30 kilometre per hour, ठीक। लेकिन जब ये सेम डायरेक्शन में चलते हैं, मतलब ये भी लेफ्ट टू राइट चल रहा है और ये भी लेफ्ट टू राइट चल रहा है, तो इस केस में स्पीड माइनस होता है, speed A minus speed B लिखना होगा, और दोनों को माइनस करने पर 15 डिवाइडेड बाय 2.5 घंटे आएंगे। 2.5 घंटे से इसको काटोगे तो 6 बार कटेगा, मतलब यहां पर 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो जाएगी, किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, ठीक है, 6 किलोमीटर पर आवर की। अब इसमें से आपको किसकी स्पीड निकालनी है? Faster of the two. Faster of the two का मतलब ऐसा स्पीड जो इन दोनों में बड़ा है। तो अगर बड़े वैल्यू को चाहिए तो दोनों को जोड़ के आधा कर देना, छोटा वैल्यू चाहिए तो दोनों को माइनस करने के बाद आधा कर देना, ठीक है। तो यहां से आप इसको दोनों को जोड़कर स्पीड ए चाहिए था ना, तो दोनों को जोड़ोगे तो 36 आ जाएगा, यहाँ पे टू ए हो जाएगा, तो डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो यानी कि 18 हो जाता है। 18 किलोमीटर पर आवर जो है ये तेज चलने वाले का स्पीड होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। A thief steals a car at 2:30 p.m. and drives at a speed of 60 kilometer per hour. The theft was discovered at 3 p.m. and the owner sets off in another car at 75 kilometer per hour.
When will he catch the thief. देखिए इस सवाल को करने के तरीके बहुत सारे, रेशियो अप्रोच भी है, मैं आपको रेशियो भी बताऊंगा, साथ में जो आपका, अ, सापेक्ष गति वाला फॉर्मूला है उसके जरिए भी मैं आपको बताऊंगा। दोपहर ढाई बजे जो है चोर ने चोरी किया, चो-, कार चुराई और 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से भागना चालू किया। चोरी करने के बाद आपको पता चलता है 3 बजे, यानी जो ओनर है कार के ओनर को आधे घंटे बाद पता चला, तो चोर तो आधे घंटे तक भाग रहा होगा, और जो है मालिक दूसरे तरफ से भागना चालू करता है 75 किलोमीटर पर आवर। तो मालिक जो है वो ज्यादा तेजी से भाग रहा है, ये तो 60 से भाग रहा था, ये तो और ज्यादा तेजी से भाग रहा है 75 किलोमीटर, यानी 15 किलोमीटर ज्यादा तेजी से भाग रहा है, तो कहीं ना कहीं इसको पकड़ेगा ही पकड़ेगा, ठीक है। और रफ्तार से पीछे भागता है, तो वह उस चोर को कब पकड़ पाएगा ये आपको दिखाना है, बताना है, यहाँ पर टाइम दिया हुआ है। देखिए इस सवाल में प्रश्न बहुत तरीके के बन सकते हैं, मैं आपको यहाँ पर समझाता हूं सबसे पहले हो क्या रहा है। सपोज करिए कि पहला यहाँ पर 2:30 पे चोरी हुई पीएम पे, तो यहां से ए पॉइंट से चोर भागना स्टार्ट किया और 3 बजे यहां पहुंच गया, 3:00 पीएम पे यहां पहुंच गया। तो आप खुद ही बताइए कि ए से बी तक की दूरी जो है वो कितनी होगी, यहां से यहां तक की दूरी कितनी होगी। देखिए यहां से चोर भाग रहा है, कौन भाग रहा है, चोर भाग रहा है, और चोर की स्पीड क्या है, 60 किलोमीटर पर आवर। तो यहां से जब वो भागना चालू किया होगा तो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भाग रहा होगा। अब 60 किलोमीटर पर आवर का मतलब होता है एक घंटे में 60 किलोमीटर चलना। तो डिस्टेंस होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। यहां पे आधा घंटा गया तो 60 में आधा मल्टीप्लाई करोगे, या ऐसे भी समझ लो कि आधे घंटा है तो एक घंटे में इतना चल रहा है तो आधे घंटे में कितना चलेगा, 30 किलोमीटर चलेगा। मतलब ए से बी की जो दूरी है ये 30 किलोमीटर की होगी। अब देखिए यहां से समझिए 3 बजे का केस, तो 3 बजे यहां से जो है ओनर स्टार्ट करता है 3 बजे, 3 पीएम पे, ठीक, और कितने की स्पीड से भागता है, 75 की स्पीड से भागता है किलोमीटर पर आवर। और चोर जो है वो अपनी स्पीड से भाग रहा है यहां से, और उसकी स्पीड जो है वो है 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड। अब सवाल ये पूछ रहा है कि कितने देर बाद इससे मिलेगा। तो सवाल सबसे पहले तो मैं आपको बेसिक से बता देता हूं कि टाइम जो होता है, टाइम होता है distance divided by speed. Distance जो कवर करनी है वो है 30 किलोमीटर की, तो इस डिस्टेंस को पूरे करने में 30 डिस्टेंस है, और स्पीड जो लगेगा, अब स्पीड हो जाएगा भाई सेम डायरेक्शन में चल रहा है तो 75 और 60 का डिफरेंस लेना होगा, यानी स्पीड हो जाएगा 75 माइनस 60, 75 माइनस 60 यानी 15 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से ये दूरी को तय होगा। मतलब डिवाइडेड बाय 15 कर लोगे तो डिस्टेंस बाय स्पीड टाइम होता है, 2 घंटे में मिलेंगे। और 2 घंटा कितने बजे से है, 3 बजे से, तो यहां पर 5 बजे ये लोग मिल जाएंगे एक दूसरे से, ठीक। इसमें रेशियो अप्रोच कैसे लगाना है वो भी समझ के रखिए। देखिए सवाल में ऐसा भी पूछ सकता है कि कितने दूर बाद ये लोग मिले, ये भी पूछा जा सकता है। देखिए सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां से होता क्या है, यहां से अगर ये लोग भागना चालू करते हैं तो ये जो चोर है ये धीरे भागेगा, लेकिन ये जो आपका मालिक है ये थोड़ा तेज भागेगा। तो कहीं ना कहीं एक पॉइंट आएगा, पॉइंट सी, इस पॉइंट सी पर ये लोग जाके मिल रहे हैं।
और आपको ये समझना है कि चोर को यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने में जो टाइम लगा, टाइम जो लगा बी से सी तक चोर को जाने के लिए, और टाइम जो मालिक को लगा ए से सी तक जाने के लिए, वो टाइम सेम है, time constant है। और जब time constant होता है तो distance directly proportional to speed होता है। डिस्टेंस क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्पीड होता है। तो सबसे पहले तो स्पीड जो है मालिक का, ठीक है, और स्पीड मालिक का इस टू स्पीड चोर की बात करें तो ये 75 इस टू सिक्सटी का है, यानी 15 से काटोगे तो पांच अनुपात छह का होगा, पांच अनुपात चार का होगा। तो एक्चुअली में इसका रेशियो भी तो पांच अनुपात चार होना चाहिए, मतलब ये जो डिस्टेंस है ये अगर चार यूनिट है तो ये वाला जो डिस्टेंस है ये वाला डिस्टेंस पांच यूनिट होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहां से यहां तक टाइम सेम है, तो टाइम सेम होने पर speed directly proportional to distance होता है, distance directly proportional to speed होता है। तो अगर स्पीड का रेशियो फाइव इस टू फोर है तो ये भी फाइव इस टू फोर होना चाहिए। मतलब ये जो बीच का छोटा सा वैल्यू है ये एक यूनिट होना चाहिए, क्योंकि यहां से यहां तक पांच यूनिट है और बी से सी तक चार यूनिट है, तो ए से सी तक पांच यूनिट, बी से सी तक चार यूनिट, तो बीच का जो ए से बी है ये एक यूनिट के बराबर होना चाहिए, तो एक यूनिट बराबर इतना। क्लियर? अब यहां से टाइम निकालना है तो कैसे भी आप टाइम निकाल सकते हो। टाइम बराबर होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। एक यूनिट बराबर तीस घंटे, तीस किलोमीटर है, तो ये जो मालिक है ये पांच यूनिट चला। अगर एक यूनिट बराबर तीस है तो ये पांच यूनिट बराबर 150 होगा। ये फाइव यूनिट्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? 150 हो जाएगा। 150 किलोमीटर डिवाइडेड बाय जो मालिक का स्पीड है वो है 75, क्योंकि मालिक का स्पीड है ना, मालिक ने इतना कवर किया था पांच यूनिट, तो इसका वैल्यू दो घंटे आ जाएगा, तो ये दो घंटे में मिल जाएंगे। तो सवाल कई बना सकते हैं, यहां से ए से कितने दूर ये लोग मिलेंगे तो ये पांच का वैल्यू हो जाएगा, जो कि है आपका 150 किलोमीटर का डायरेक्ट डिस्टेंस के ऊपर सवाल। बी से कितने दूर मिलेंगे तो चार यूनिट दूर मिलेंगे। अगर एक यूनिट बराबर तीस, तीस है तो चार यूनिट बराबर 120 किलोमीटर हो जाएगा। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक। तो आपको समझना है कि टाइम जब कांस्टेंट होता है तो distance directly proportional to speed होता है। इसके जरिए आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये वाला जो सवाल मैंने आपको बताया था, इस सवाल में भी आप यहां पर डायरेक्टली ये देख सकते हैं कि यहां से लेकर यहां तक टाइम कितना लग रहा है, क्योंकि अगर आपको पता है कि चार अनुपात पांच है, ये चार अनुपात पांच है, ठीक है, क्योंकि चार अनुपात पांच इसलिए है क्योंकि अगर y जो है वो पांच की स्पीड से भाग रहा है तो चार की स्पीड से भाग रहा है, तो बीच में जो एक आया, एक का वैल्यू इतना होगा, एक का वैल्यू इतना होगा, ठीक है। और साथ में अगर एक का वैल्यू इतना है तो y जो है वो तो पांच यूनिट भागा, मतलब चालीस किलोमीटर भागा, और चालीस किलोमीटर भागने में उसका स्पीड पांच था, मतलब इसे आठ घंटे लगे होंगे। अब आठ घंटे लगे तो देखिए एक लाइन में आपने निकाल दिया यहाँ पर, कैसे यहाँ पर इसका स्पीड आठ घंटे है, क्योंकि अगर ये पांच यूनिट चल रहा है, एक यूनिट बराबर आठ किलोमीटर, तो पांच यूनिट वाई चलेगा तो पांच का वैल्यू हो जाएगा चालीस, और इसका स्पीड भी पांच है, तो अस, मतलब चालीस डिवाइडेड बाय पांच करोगे तो y की जो टाइम लगेगा, y को यहां से यहां तक मिलने का जो टाइम लगेगा वो आठ घंटे लगेंगे। तो आपको relative speed की कोई आवश्यकता नहीं, डायरेक्टली आप देख सकते हैं y को आठ घंटे लगे। Y को अगर आठ घंटे लगे तो यहां से आप इस रेशियो से Z का टाइम निकाल सकते हैं जो कि आया बीस बटा पांच। अगर Z का बीस बटा पांच आया तो आप इसको बीस बटा पांच को आठ से माइनस करके ये देख सकते हैं कि Z को इतने देरी से स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। तो इस सवाल में भी आप रेशियो लगा सकते हैं, ठीक। चलिए, तो सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं, यही नहीं कि बेसिक अप्रोच क्या है, इसके पीछे शॉर्ट ट्रिक कैसे लगाना है ये भी हम सीख सकते हैं, ठीक है। बाकी आपके प्रैक्टिस के ऊपर है कि आप कैसे इसको प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस शीट जो आपको मिलेगा उसको भी आप दोनों तरीके से लगाने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर आप एग्जाम के प्रेशर में जब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं उस वक्त कई चीज याद नहीं आती है, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपका तगड़ा है तो वो आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो कोशिश तो यही करना है कि हम ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें और जो शॉर्ट tricks को है उसको हम अपने प्रैक्टिस में लाएं, लेकिन आपको बेसिक अप्रोच भी पता होना चाहिए क्योंकि बेसिक अप्रोच हमेशा याद रहता है। ये सारी जो प्रैक्टिस वाली बातें हैं ये धीरे-धीरे करके डेवलप होगा और जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतने जल्दी आप इन चीजों पर जल्दी पहुंच पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person covers a certain distance with his own speed, but when he reduces his speed by 10 kilometer per hour, the time duration for the journey increases by 40 hours. While if he increases his speed by 5 kilometer per hour, his original speed, he, he uh, takes 10 hours less to complete the origin, uh, 10 hours less than the original time. Find the distance covered by him. देखिए, यदि अपने गति के से एक निश्चित दूरी तय कर रहा है एक व्यक्ति, लेकिन जब वह अपने 10 किलोमीटर प्रति घंटे से गति को कम कर देता है तो उसे 40 घंटे ज्यादा लगते हैं, जबकि जब वह मूल गति के 5 किलोमीटर ज्यादा बढ़ा देता है उसे 10 घंटे कम समय लगता है। तो दूरी क्या है ये ज्ञात करनी है। देखिए, ये सवाल जो है इसमें दो इक्वेशन बनते हैं, उन दो इक्वेशंस को सॉल्व करना पड़ता है। लेकिन अगर आपको अभी जो मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा उस शॉर्ट ट्रिक के जरिए आप इसको फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए, शॉर्ट ट्रिक लगाने के पहले हमें यह समझना चाहिए कि शॉर्ट ट्रिक लगता कहां है, ठीक। तो देखिए, सपोज करिए यहां पर सॉल्व अगर करना है तो सॉल्व कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। Distance is equal to speed into time होता है, होता है कि नहीं होता? अब सबसे पहली बात, स्पीड को आपने बोला स्पीड हम बढ़ा रहे हैं, स्पीड हम बढ़ा रहे हैं यानी स्पीड पहले कम कर रहे हैं 10 से, स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर से कम करते हैं तो टाइम जो है वो इतना बढ़ जाता है, टी प्लस चालीस हो जाता है। वहीं यदि जब मैं स्पीड को बढ़ाऊं, स्पीड को इंक्रीज करूं 5 से, तो स्पीड प्लस फाइव हो जाएगा, तो टाइम जो है वो आपका 10 घंटे कम हो जाता है। तो यहां से आपका ये इक्वेशन बन गया 1 2 3। अगर मैं इसको और इसको इक्वेट करूं, इन दोनों को इक्वेट करूं, तो यहां S T S T cut जाएगा, क्योंकि अगर आप इसको सॉल्व करेंगे S T equal to S T, ठीक है, माइनस का दस टी प्लस का चालीस एस माइनस का चार सौ आएगा, ठीक। तो ये एस टी और एस टी कट जाएंगे, एक इक्वेशन बनेगा टी और एस के टर्म्स में। वहीं अगर मैं पहले और आखिरी को इक्वेट करूं, इस वाले को इक्वेट कर दूं इस वाले को इक्वेट कर दूं इस वाले से, तो अगेन यहां से एस टी इक्वल टू आ जाएगा, यहां से एस इंटू टी फिर से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, ये फाइव टी प्लस में आएगा और माइनस का दस एस आएगा और दोनों मल्टीप्लाई होने पे माइनस पे पचास आएगा, तो एस टी एस टी फिर से करेंगे। अब देखिए दो इक्वेशन दो वेरिएबल है, ये फाइव टी वाला है ये टेन टी वाला है, तो इसको दुगना करके दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर एस का वैल्यू आ जाएगा, फिर एस को वापस डालोगे तो टी का वैल्यू आ जाएगा, एस और टी मल्टीप्लाई करने पर आप इसमें डालोगे तो डिस्टेंस निकल के आ जाएगा, जो कि यहाँ पर चारों में से कोई ऑप्शन देगा। ये बेसिक ट्रिक है। सवाल समझ में आ गया? यहां आपको रेशियो नहीं दिया, जब भी आपको इक्वल डिस्टेंस वाले केस में स्पीड का रेशियो दिया हुआ है, टाइम का डिफरेंस या सम, दोनों में से कुछ एक दिया है, वहां रेशियो अप्रोच लग जाता है। या फिर टाइम का रेशियो दिया हुआ है, स्पीड का डिफरेंस या सम दिया हुआ है, उस केस में भी रेशियो अप्रोच लग जाता है। इस तरीके के भरपूर क्वेश्चंस हम देख चुके हैं पिछले वीडियो में। यहां इस सवाल में स्पीड को भी प्लस माइनस किया जा रहा है और टाइम को भी प्लस माइनस किया जा रहा है, ऐसे केस में रेशियो लगाने से आप नहीं हो पाएगा, रेशियो नहीं लगेगा। तो मैं आपको बता देता हूं यहां पर कैसे सॉल्व करना है। देखिए मैं आपको यहां पर तुरंत बता देता हूं कि इसका शॉर्ट ट्रिक क्या है, इसको आप नोट करके रखेंगे। चलिए तो देखिए सवाल में ऐसा दिया था कि स्पीड जो है और टाइम जो है, स्पीड जो है और टाइम के बारे में क्या इंफॉर्मेशन दिया है आपको। दिया हुआ है जब स्पीड S1 से चेंज होता है तो टाइम T1 से चेंज होता है, और स्पीड S2 से चेंज होता है तो टाइम T2 से चेंज होता है। ये क्या है? ये चेंज है। चेंज का मतलब प्लस माइनस दोनों हो सकता है दोनों तरफ, ठीक। तो ऐसे केस में ओरिजिनल स्पीड डायरेक्टली निकालने का एक शॉर्ट ट्रिक है, modulus value of S1 multiplied by modulus value of S2, और आपको क्या करना है, T1 और T2 का डिफरेंस ले लेना है, ठीक। इसका मॉड्यूलस वैल्यू डिनोमिनेटर में आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी S1 T2 minus of S2 T1, इस तरीके से, और इसका मॉड्यूलस वैल्यू। मॉड्यूलस का मतलब यह है कि माइनस का दो आया, इसका मॉड्यूलस वैल्यू लोगे तो प्लस दो आएगा, अगर माइनस का पांच वैल्यू आया, इसका मॉड्यूलस लोगे तो प्लस वैल्यू आएगा, अगर तीन वैल्यू आया, इसका मॉड्यूलस लोगे तो थ्री ही आएगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि आपको पॉजिटिव वैल्यू लेना है। तो ये स्पीड ओरिजिनल निकालने का ये तरीका है। अगर आपको टाइम ओरिजिनल निकालना है तो टाइम का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहां जहां जहां एस दिख रहा है उसकी जगह टी डाल दोगे, तो यहां टी वन टी टू आ जाएगा मॉड्यूलस में, और डिफरेंस आप ले लोगे S one S minus S two का, ठीक है। और नीचे आप क्या करोगे, ये वैल्यू लिख लोगे S one T two minus S two T one, ठीक है। तो ये आपका हो गया ट्रिक। लेकिन ट्रिक लगाने के पहले ये सीखना जरूरी है कि ट्रिक लगाना कहाँ है। तो इसके जरिए जो है फटाफट आप कैलकुलेशन करके आंसर निकाल सकते हैं। देखिए अब मैं आपको वापस ले चलता हूं इस सवाल में, अगर आपने उस चीज को नोट डाउन कर लिया, यहां से समझिए कि आपका जो स्पीड है और आपका जो टाइम है, स्पीड के बारे में क्या इंफॉर्मेशन दिया है। स्पीड को जब हम 10 किलोमीटर प्रति घंटे से कम करते हैं, यानी कि किलोमीटर पर आवर से है, तो मैं इसको ऊपर लिख लेता हूं कि ये किलोमीटर पर आवर में है और टाइम जो है ये आवर में है। अब देखिए फटाफट कैसे कैलकुलेट करना है समझते हैं। तो 40 घंटे ज्यादा लग रहे थे और यहां पर माइनस यानी कि 5 किलोमीटर से जब आप बढ़ाते हो तो 10 घंटे कम लग रहे थे। बस इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। अब यहां से आपका स्पीड निकालना है ओरिजिनल, तो स्पीड ओरिजिनल मैंने बताया इन दोनों का गुणा कर लेना 10 इंटू पांच और इन दोनों का डिफरेंस ले लेना। डिफरेंस लेने जाओगे तो 40 माइनस का माइनस चालीस है तो प्लस का 10 हो जाएगा, 40 माइनस माइनस दस है तो प्लस दस हो जाएगा, मतलब यहां पर जो है वैल्यू 50 आ जाएगा, ठीक, 50। और डिनोमिनेटर की यदि मैं बात करूं तो 10 इंटू दस करोगे, माइनस दस इंटू माइनस दस तो 100 आएगा, माइनस पांच इंटू चालीस करोगे तो 200 आएगा। और इसका मॉड्यूलस वैल्यू लेना है, यानी 100 माइनस दो सौ करोगे तो यहाँ पर 100 ही आएगा, क्योंकि माइनस का 200 आ रहा था, तो इसको डिवाइड करने पर 100 पॉजिटिव वैल्यू लेना है तो ये आएगा, ठीक है। तो वैल्यू कितना आ गया, दो जीरो यहाँ से कट जाएंगे, 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो गई। अब यहां से यदि आपको टाइम निकालना है तो टाइम के लिए मैंने बताया इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू, तो 40 मल्टीप्लाइड बाय 10 को लोगे और इन दोनों का डिफरेंस। अब देखिए माइनस दस माइनस पांच करोगे तो माइनस पंद्रह आएगा, लेकिन माइनस पंद्रह का मॉड्यूलस वैल्यू ले लोगे तो प्लस का 15 आ जाएगा। डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में सेम रहता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके माइनस करना, तो 100 जो है वो चेंज नहीं होगा, 100 100 यहाँ पे कट गया, तो ये 60 आवर्स आ गया इसका ओरिजिनल टाइम। तो सवाल में यदि केवल ओरिजिनल समय पूछ ले और ओरिजिनल गति पूछ ले तो यहां पर विद इन सेकेंड्स आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। साथ में अगर यहां पर डिस्टेंस पूछ रहा था तो डिस्टेंस होता क्या है, स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम ही तो होता है। तो स्पीड हमने निकाल लिया, टाइम हमने निकाल दिया, तो डिस्टेंस निकालना कौन सी बड़ी बात है। डिस्टेंस होता है भाई स्पीड इंटू टाइम, तो 25 मल्टीप्लाइड बाय 60 करोगे तो 1500 आ जाएगा ना, 1500 किलोमीटर, ठीक। क्लियर है यहां पर कैसे हमें इस फॉर्मूले को यूज करना है। अगर आपने इस फॉर्मूले को नोट डाउन नहीं किया, इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर से मैं एक बार दिखा देता हूं। आप इस फॉर्मूले के तहत इस तरीके के प्रश्न को फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां दिया हुआ है two guns were fired from the same place at an interval of 10 minute and 30 seconds, but a person in a train approaching the place hears the sound 10 minutes after the first. यानी दूसरा वाला जो बंदूक की जो गोली की आवाज है, पहले वाले की बंदूक के गोली की आवाज के आने के 10 मिनट के बाद सुनता है, क्योंकि वो उस प्लेस की तरफ बढ़ रहा है जहां से बंदूक की गोली चलाई गई थी, ठीक है। अब देखिए, when the speed of train, find the speed of train supposing that the sound travels at 330 meter per second. तो देखिए सवाल समझिए यहां पर दिया क्या हुआ है, ठीक है। हिंदी में भी एक बार देख लेते हैं। दो गोली, दो गोले जो है, गोलियां जो है वो एक ही जगह से 10 मिनट और 30 सेकंड, ये गोलियां होंगी, ठीक है, अंतराल पर दागे जाते हैं। लेकिन उसी दिशा में आ रही एक रेलगाड़ी, ठीक है, पर बैठे व्यक्ति को जो गोली की आवाज है वो आपको पहले गोले की आवाज सुनाई देने के 10 मिनट के बाद सुनाई देती है।
तो आपको यहाँ पर बताना है रेलगाड़ी की गति क्या है। बताया गया कि ध्वनि की जो चाल है वो 330 मीटर प्रति सेकंड की है। देखिए इस सवाल को मैं आपको पहले थोड़ा धीरे से समझा देता हूँ, उसके बाद फिर एक लाइन में कैसे इसको सॉल्व करना है। जब भी आप इस तरह का प्रश्न देखें, स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है, डायरेक्टली कैसे सॉल्व करना है ये मैं आपको बताऊँगा। देखिए यहाँ से गोली जो है वो चलाई गई। अब गोली जैसी चलती है तो इसका जो साउंड है वो तो चारों तरफ इस तरीके से बढ़ने लगेगा, साउंड तो चारों तरफ बढ़ेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ से आपको समझना है कि जिस दिशा से गोली चली गई, यहाँ से गोली चलाई गई, इसी दिशा में एक Train जो है वो आर बढ़ रही है, इसकी ओर बढ़ रही है, ठीक है। तो सपोज करिए ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट बी है, तो गोली जो है यहाँ से जब चली, इसके 10 मिनट और 30 सेकंड के बाद दूसरी गोली चली गई थी। मतलब पहली वाली जो गोली है वो 10 मिनट और 30 सेकंड तक जहाँ तक पहुँची होगी, यहाँ तक पहुँची होगी, इस डिस्टेंस पर एक व्यक्ति जो है वो Train में बैठा हुआ था, इसको यहाँ पर सुनाई दिया ये गोली। लेकिन क्योंकि अब ये व्यक्ति जो है वो स्टेशनरी नहीं है, वो व्यक्ति भी चल रहा है, तो वो व्यक्ति जो है थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करता है। और जब ये दूसरी गोली 10 मिनट और 3 सेकंड के बाद, 10 मिनट और 30 सेकंड के बाद चलाई गई, तो इस व्यक्ति को उस, उस दूरी से सुनाई दी गई ये गोली जहाँ पर ये केवल 10 मिनट तक ट्रैवल कर दिया था। मतलब समझिए यहाँ पर कि यहाँ से ये 10 मिनट में ये यहाँ तक पहुँचा, मतलब ये जो व्यक्ति है Train में चलते हुए 10 मिनट तक यहाँ पर पहुँचा, उतने देर में जो गोली है वो 10 मिनट में यहाँ से ए से सी तक चल चुकी है। क्योंकि ये सवाल हम कई बार देख चुके हैं कि अगर कोई व्यक्ति यहाँ से चल रहा है और कोई व्यक्ति यहाँ से चल रहा है, तो जितने समय में जो गोली यहाँ से यहाँ तक चली उतने समय में व्यक्ति यहाँ से यहाँ तक Train में चला। अब आपका ध्यान कहाँ जाना है, तो आपका ध्यान जाना है भाई इस बीसी वाले एरिया में, इस एरिया में आपका ध्यान जाना है, क्योंकि गोली जो है यहाँ से यहाँ तक चलने में, यहाँ से यहाँ तक गोली की आवाज को चलने में 10 मिनट और 30 सेकंड लगते हैं, 10 मिनट और 30 सेकंड लगते हैं। लेकिन ए से सी तक चलने में गोली को 10 मिनट लगे, मतलब ये जो दूरी है गोली की आवाज जो है वो 30 सेकंड में कवर कर लेती होगी। तो देखिए अब डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। डिस्टेंस बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम, यही होता है। अब इसी चीज का हम फायदा उठाएँगे इस इस पॉइंट के लिए, मतलब ये जो पॉइंट बीसी है इसके लिए हम फायदा उठाएँगे, क्योंकि ये जो बीसी है, बीसी का जो लेंथ है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं जो Train की स्पीड है, speed of train multiplied by जो टाइम Train को लगा, टाइम Train को कितना लगा, 10 मिनट लगे, 10 मिनट का मतलब 10 इंटू साठ सेकेंड मतलब 600 सेकेंड, ठीक, बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा ध्वनि के गति के, यानी 330 सेकेंड्स मल्टीप्लाइड बाय जो टाइम लग रहा है, इस स्पीड से इसे 30 सेकंड में कवर हो जाता है। मतलब ये जो बीसी डिस्टेंस है, speed of train into time of train होगा और speed of sound into time of sound भी हो जाएगा, मतलब 330 इंटू 30 होगा। मतलब एक लाइन में यदि हम देखें तो इसका सॉल्यूशन इतना ही है, इसका सॉल्यूशन इतना ही है, और इस चीज को आपको समझना है, ठीक, इस चीज को आपको समझना है। तो डायरेक्टली कभी भी आपको सवाल दिखे तो आप एक लाइन में यही कर लेना कि जो 10 मिनट है इतने मिनट में Train उस डिस्टेंस को कवर करता है, और 10 मिनट और ये जो 10 मिनट 30 सेकंड है इसका जो डिफरेंस है इतने इतने डिफरेंस में, यानी 30 सेकंड के टाइम में जो साउंड है वो उस डिस्टेंस को कवर करती है। ठीक है, तो यहाँ से आपका स्पीड ऑफ Train निकालना था तो वो आ जाएगा। दो जीरोस है तो दो जीरोस यहाँ से इस तरीके से कट जाएँगे, तीन से काटोगे तो ये कट जाएगा दो बार, मतलब स्पीड ऑफ Train जो आ रहा है वो आ रहा है thirty three divided by two, ये मीटर प्रति सेकंड में, और सवाल आपको निकालना है किलोमीटर पर आवर में। तो मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए एक फैक्टर आपको मैंने याद करा के रखा हुआ है अट्ठारह डिवाइडेड बाय पांच, तो अट्ठारह डिवाइडेड बाय पांच को भूलना मत। 33 से मल्टीप्लाई करोगे तो 594 आएगा, क्योंकि 54 होता है ना, और क्योंकि यहाँ पे नीचे 10 है तो यहाँ पर दशमलव लग जाएगा, तो 59.4 सवाल का सही उत्तर है। एक और सवाल मैं लेता हूं। अब इस बार मैं आपको थोड़ा तेजी से इसको सॉल्व करके बताऊँगा क्योंकि ये ट्रिक आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि bullet were fired from the same place in 12 minutes, ठीक है, but a person sitting in a train approaching the place hears it in 11 minute 30 second. तो जैसे ही आपने ये देख लिया और बोला कि स्पीड ऑफ Train क्या है, अगर साउंड की स्पीड ये है आपको निकालनी है, तो डायरेक्टली क्या करेंगे, स्पीड ऑफ Train में Train जो दूरी को तय करेगा 11 मिनट और 30 सेकंड में, 11 मिनट 30 सेकंड का मतलब 660 प्लस 30 मतलब 690 सेकंड में जो कवर करेगा वो बराबर हो जाएगा साउंड जो डिस्टेंस को कवर करता है, तो साउंड कितना डिस्टेंस कवर करेगा उसके स्पीड मल्टीप्लाइड बाय इन दोनों का डिफरेंस इन टाइम। तो इन दोनों का डिफरेंस कितना है, 30 सेकंड का है। यहाँ से आपका एक लाइन में स्पीड आ जाएगा Train का। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, बताइए यहाँ से 0 और 0 कट जाएँगे, 3 से काटोगे इसको तो 10 बन जाएगा, ये बन जाएगा 23, मतलब स्पीड ऑफ Train हो है 330 डिवाइडेड बाय 23, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको पहले एकदम धीरे कर, धीरे करके समझाया कि कैसे सॉल्व करना है, और फटाफट एग्जाम में आपको ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक। डायरेक्टली बस ये देखना है आपको कि 11 मिनट 30 सेकंड में Train जितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, इन दोनों टाइम के डिफरेंस में साउंड उतना ही डिस्टेंस कवर करेगा। क्यों है वो मैंने आपको पिछले सवाल में समझाया। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person leaves place A to place B at 9 AM, reaches at 2 PM. Another person starts from B at 11 AM and reaches point A at 2 PM. What is the ratio of the distance covered by them at the time they meet each other? तो एक व्यक्ति जो है ए से निकलता है, बी की ओर जाता है और 9 बजे निकलता है, ठीक है, और बी पर पहुँचने पर 2 बज जाते हैं दोपहर के। दूसरा व्यक्ति 11 बजे चलता है बी से और ए पहुँचने में उसे 2 बज जाते हैं, मतलब दोनों के दोनों 2 बजे पहुँच रहे हैं, लेकिन स्टार्टिंग टाइम अलग-अलग है। फिर दिया हुआ है इसके द्वारा तय की गई दूरी का अनुपात ज्ञात कीजिए जब एक दूसरे से मिलते हैं। मतलब इसके द्वारा का मतलब ए और बी द्वारा, ए और बी द्वारा जो डिस्टेंस चली गई उसका हमें अनुपात निकालना है। तो देखिए इस सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ पर मैं अभी एक चीज ऐसा बताऊँगा जो मैं आपको आने वाले वीडियोस में टाइम एंड वर्क में सिखाऊँगा, लेकिन यहाँ पर अभी उस चीज को आवश्यकता पड़ेगी यूज करने की। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। आपको इसके बीच का दूरी तो नहीं दिया, लेकिन ये दिया है कि यहाँ से जो व्यक्ति चल रहा है, यहाँ से जो व्यक्ति ए चल रहा है, इस ए को यहाँ से चलने पर सुबह 9 बजे स्टार्ट करता है और जब यहाँ तक पहुँचता है तो दोपहर के 2 बज जाते हैं, 2 पीएम। दूसरा व्यक्ति यहाँ से जो चलता है वो 11 बजे चलता है सुबह और इसे यहाँ तक पहुँचने में दोपहर के 2 बज जाते हैं, 2 पीएम। तो देखिए टाइम जो लग रहा है उसको एक बार समझते हैं। टाइम जो ए को लगा और टाइम जो बी को लगा वो कितना कितना लगा, आप खुद बताइए। 9 बजे निकला और 2 बजे पहुँचा तो 5 घंटे लगे कि नहीं? देखिए 9 बजे से 12 बजने में 3 घंटे हो जाएँगे, 12 से 2 में 2 घंटे और लग जाएँगे। मतलब ए को 9 से अगर 2 बज रहा है, मतलब ए को यहाँ पर 5 घंटे का समय लगेगा। वहीं बी की यदि बात करें तो बी 11 बजे निकलता है और 2 बजे पहुँचता है, तो इसे 3 घंटे लगेंगे, क्योंकि 11 से 12 बजने में 1 घंटा, 12 से 2 बजने में 2 घंटे और, तो टोटल 3 घंटे इसको लगेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ 3 आवर्स, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इस डिस्टेंस को एक वैल्यू मान लूँगा जो कि है 15 किलोमीटर, या 15 किलोमीटर या 15 यूनिट का डिस्टेंस हम मान लेंगे। ऐसा इसलिए मैं कर रहा हूँ क्योंकि ये 15 जो है इन दोनों का एलसीएम है। एलसीएम हम क्या ले लेंगे, डिस्टेंस ऑफ टाइम, मतलब कि एलसीएम जो है टाइम जो है इसको हम डिस्टेंस मान लेंगे, ठीक है। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि स्पीड जो है वो एक इंटीग्रल वैल्यू है जिससे हमारा कैलकुलेशन आसान हो, ठीक है। तो इससे हमारा जो है कैलकुलेशन आसान होता है। टाइम एंड वर्क में मैं आपको ये चीजें समझाऊँगा, वहाँ पे भी डिस्टेंस जो है वर्क जैसा बन जाता है, स्पीड जो है वो आपकी एफिशिएंसी जैसा बन जाता है, टाइम जो है वो टाइम है इस काम को पूरा करने का समय, यानी कि इस डिस्टेंस को पूरा करने का समय, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ से यदि मैं डिस्टेंस को 15 किलोमीटर मान लूँ तो इससे होगा ये कि मेरे पास स्पीड ऑफ ए आ जाएगा, स्पीड ऑफ ए हो जाएगा 15 डिवाइडेड बाय 5, यानी 15 डिवाइडेड बाय 5 से मेरा स्पीड ऑफ ए आ जाएगा जो कि है 3 किलोमीटर पर आवर की, और स्पीड ऑफ बी निकल के आ जाएगा जो कि है 15 डिवाइडेड बाय 3 जो कि है 5 किलोमीटर पर आवर की। इससे हुआ क्या आपको समझ में आने लगेगा। अब देखिए एक व्यक्ति जो है वो सुबह के 9 बजे निकल रहा है, दूसरा व्यक्ति जो है सुबह के 11 बजे निकल रहा है, मतलब 9 बजे से 11 बजे के बीच में एक व्यक्ति चलता है, लेकिन 11 से 2 के बीच में दोनों चलते हैं। तो पहले ये जो एक व्यक्ति चल रहा है 9 बजे से 11 बजे के बीच में, उसके बारे में थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए। यहाँ 9 बजे से 11 बजे के बीच में केवल ये वाला व्यक्ति चलेगा तो 2 घंटे में यहाँ कहीं पहुँच जाएगा सी, सी पॉइंट तक। मतलब ये जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा, ये 6 किलोमीटर होगा कि नहीं होगा? आप खुद ही बताइए, क्या ये 6 किलोमीटर होगा कि नहीं होगा? क्योंकि ए जो है वो एक घंटे में तीन तीन किलोमीटर कवर कर रहा है, तो 3 किलोमीटर 3 किलोमीटर करके इसे 15 किलोमीटर कवर करने में 5 घंटे लग रहे थे। लेकिन जब 2 घंटे की बात है 9 बजे से 11 बजे के बीच में, 9 से 11 के बीच में केवल एक व्यक्ति चल रहा है, तो 2 घंटे में 6 किलोमीटर कवर करेगा। अब यहाँ से जो दूरी बची हुई है वो 9 किलोमीटर की दूरी बची हुई है कि नहीं, 9 किलोमीटर की दूरी बची हुई है कि नहीं बची हुई? इस 9 किलोमीटर को कवर करने के लिए ए की स्पीड जो है वो है 3 किलोमीटर पर आवर की, और बी की स्पीड जो है वो है 5 किलोमीटर पर आवर की। तो इस 9 किलोमीटर को कितने देरी में ये लोग कवर करेंगे? देखिए मैंने आपको ये कई बार बता दिया कि यहाँ से जब दोनों साथ में चलते हैं तो बीच में जहाँ कहीं भी मिलेंगे, यहाँ से यहाँ तक का टाइम, यहाँ से यहाँ तक का टाइम सेम होता है। तो जो डिस्टेंस यहाँ से इन लोग कवर करेंगे उस डिस्टेंस का अनुपात भी तीन अनुपात पांच होगा, क्योंकि हम ये जानते हैं कि अगर टाइम सेम होता है तो डिस्टेंस डायरेक्टली स्पीड के रेशियो में चलती है। मतलब अगर हम यहाँ से ये निकालना चाहते हैं कि डिस्टेंस ऑफ ए अनुपात डिस्टेंस ऑफ बी कितना हुआ टोटल, तो ए ने तो पहले ही छह किलोमीटर कवर किया था, लेकिन बचे हुए नौ को ये लोग तीन अनुपात पांच में बांटेंगे। तीन अनुपात पांच का मतलब तीन बटा आठ लेगा नौ किलोमीटर का ए। अनुपात में बी की बात करें तो नौ किलोमीटर का केवल ये पांच बटा आठ हिस्सा लेगा नौ किलोमीटर का। ये स्टार्टिंग वाला जो हिस्सा जो पहले से छह लेकर बैठा हुआ है ए, उसमें बी का कोई हिस्सेदारी नहीं होगी, क्योंकि ये पहले के दो घंटे की बात है जब वहां पे ए अकेला चल रहा था। ये अनुपात हो जाएगा, ठीक। इसको सॉल्व करना आसान सही बात है, ठीक। बताइए भाई इसका वैल्यू कितना आ जाएगा। अगर इसको पूरा सॉल्व करें तो यह अड़तालीस बनेगा, अड़तालीस प्लस सत्ताईस, और यहां पर आपका बन जाएगा पैंतालीस, फोर्टी फाइव बाई एट, और यहां पर ये फोर्टी एट आ जाए, फोर्टी एट प्लस ट्वेंटी सेवन करोगे तो सिक्सटी, सेवेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है, सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय एट, आठ से आठ कट गया, पचहत्तर, और इसको काटना है, पंद्रह से काट लेते हैं तो पांच अनुपात तीन आएगा, फाइव Ratio थ्री, ठीक, फाइव Ratio थ्री में इनका जो डिस्टेंस है टोटल आ जाएगा, फाइव इज टू थ्री मतलब ए जो सवाल का सही उत्तर। क्लियर है, ये सवाल समझ में आ गया। तो यहां पर मैंने एक ऐसा चीज यूज किया है जो कि आगे चल के मैं आपको टाइम एंड वर्क में बताऊंगा ऐसा हम क्यों कर रहे हैं। यहां पर थोड़ा सा आपको झलक मिल गया होगा, ऐसा इसलिए है क्योंकि हम स्पीड को इंटीग्रल वैल्यू में लाना चाहते हैं। वहां पे हम एफिशिएंसी को इंटीग्रल वैल्यू में लाएंगे, जो कि यहां पर थ्री किलोमीटर पर आवर और फाइव किलोमीटर पर आवर की आ रही है। डिस्टेंस दिया नहीं था तो मैंने केवल टाइम के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया, तो मैंने क्या किया, डिस्टेंस को एलसीएम ऑफ टाइम ले लिया ताकि कैलकुलेशन इजी हो, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से मैं आपको ले चलूंगा अब ट्रेन के संबंधित प्रश्न हम देखेंगे, रेलगाड़ी संबंधित प्रश्न, ठीक। तो रेलगाड़ी के लंबाई से आधारित प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं। तो इसमें चार केसेस है। देखिए ये केसेस जो है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये आपको समझना है कि ये आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए। एग्जाम में ऐसा कह के नहीं आता कि मैं इस केस का हूं, मैं इस केस का हूं। ये आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, आपके नोट्स के लिए मैं यहां पर अभी चार केसेस आपको बताऊंगा। आपको समझ में आना चाहिए क्वेश्चन देखकर कि कंडीशन नंबर वन का है कि कंडीशन टू का है, कंडीशन थ्री का है कि कंडीशन फोर का है। अब आपको मैं पहले बता देता हूं कि इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक। जब भी रेलगाड़ी संबंधित प्रश्न आता है तो एक शब्द आपको देखना है, पासेस या क्रॉसेस। पासेस या क्रॉसेस। हिंदी वाले क्या देखेंगे कि पार करने का समय, पार करने का समय। तो यहां पर पार करने के समय की जब बात हो रही है तो आपको यह समझना है कि एक वस्तु दूसरे वस्तु को पार करती है, जिसमें से एक वस्तु जो है वो ट्रेन है, वो फिक्स्ड है। क्योंकि देखिए जब भी हम दो वस्तुओं की बात कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट वन एक होता है, ठीक है, ऑब्जेक्ट वन और ऑब्जेक्ट टू एक होता है। ऑब्जेक्ट वन को ट्रेन होना अनिवार्य है। ऑब्जेक्ट वन जो है ट्रेन होगा और ये मूविंग ट्रेन होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा कोई वस्तु ले लेते हैं दोनों में जिसका ना तो कोई स्पीड हो ना तो कोई लेंथ हो, तो फिर तो सवाल ही नहीं बनता, ठीक। तो पहला बात है कि आप ये देखें कि ये शब्द आपको मिले पासेस या क्रॉसेस या पार करने का समय। तो जब भी एक Train जो है दूसरे किसी वस्तु को पार कर रही है, जैसे कि एक खंबा हो गया, पोल हो गया, ठीक है, इसको जब पार कर रहा है, एक खंबे को पार कर रहा है, तो देखिए रेलगाड़ी की तो अपनी एक लंबाई है, क्या पोल की क्या अपनी कोई लंबाई है? नहीं। तो जब रेलगाड़ी को एक पोल को पार करना है तो इस केस में डिस्टेंस कुछ और नहीं हो जाता, बल्कि लेंथ खुद Train का हो जाता है और स्पीड जो होती है वो खुद इस Train की स्पीड हो जाती है। तो सवाल जब बनाना है Train में आधारित, तो कम से कम एक वस्तु का अपना एक लंबाई होना चाहिए, उसका स्पीड भी होना चाहिए, क्योंकि तभी जाके प्रश्न बनेगा time speed distance पे ये पार कर पाएगा, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट नंबर वन है, ऑब्जेक्ट नंबर वन है ये, ठीक। ऑब्जेक्ट नंबर टू की बात करें तो इसमें लेंथ और स्पीड के ऊपर चार कंडीशंस बन सकते हैं। पहला कंडीशन ये है कि इसमें ना तो लेंथ हो ना तो स्पीड हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल पोल जो कि स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है। दूसरा कंडीशन ये हो सकता है कि लेंथ तो हो लेकिन स्पीड ना हो, तो लेंथ होना चाहिए लेकिन स्पीड नहीं होना चाहिए। ऐसा कंडीशन हो सकता है जैसे कि कोई स्टेशनरी ऑब्जेक्ट, तो ये हमारा सेकेंडरी केस बनेगा, सेकेंड केस बनेगा जिसमें कि आपके टनल आ जाएगा, bridge आ जाएगा, ठीक है, जैसे कि कोई platform आ गया, इस तरीके के जो चीजें हैं जिसकी लेंथ होती है लेकिन स्पीड नहीं होता, वो आपके सेकंड कंडीशन बनेगा। तो ये पहला कंडीशन, ये दूसरा कंडीशन। थर्ड कंडीशन क्या होगा कि अब यहाँ पर स्पीड है लेकिन लेंथ नहीं है, जैसे कि कोई कार है या बाइक है जो कि भाग रही है, या फिर कोई व्यक्ति भी हो सकता है जो चल रहा है। इस केस में आपका स्पीड दोनों केस का लग जाएगा, और जब दोनों चीजें मूविंग है, ऑब्जेक्ट वन भी मूविंग है, ऑब्जेक्ट टू भी मूविंग है, तो यहाँ पर जो स्पीड लगेगा अब वो सापेक्ष गति यानी कि relative speed. Relative speed का मतलब है कि ऑपोजिट डायरेक्शन में यदि दोनों चल रहे हैं, ऑब्जेक्ट वन और ऑब्जेक्ट टू, ये केवल ऑब्जेक्ट टू की मैं बात कर रहा हूं, ऑब्जेक्ट वन तो हमेशा चलेगा भी और इसका लेंथ भी होगा जो कि एक Train है, ठीक है। अगर सेकंड वाले का भी स्पीड हो गया तो यहाँ पर relative speed लगेगा। relative speed का मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड ऐड होगा, सेम डायरेक्शन में स्पीड माइनस हो जाएगा, ठीक। चौथा कंडीशन, दोनों का अपना अपना लेंथ भी होना चाहिए और स्पीड भी होना चाहिए, यानी यहाँ पर भी एक क्या आ गया, Train आ गया, मतलब ये भी एक Train है और पहला वाला ऑब्जेक्ट भी Train है। तो ये जो ऑब्जेक्ट टू है इसके चार अलग-अलग कंडीशन बन सकते हैं लेंथ और स्पीड पर आधारित, कि लेंथ है और स्पीड यानी दोनों नहीं है, या लेंथ है स्पीड नहीं है, या लेंथ नहीं है और स्पीड है, या दोनों के दोनों लेंथ और स्पीड दोनों है, जैसे कि Train मूविंग Train हो गया, ठीक। इसके ऊपर आधारित चार कंडीशन बनते हैं, तो चारों कंडीशन में आपको लिखवा देता हूं नोट्स के तौर पे, आप इसको लिख लीजिए, पीडीएफ में आपको सारी चीजें मिल जाएँगी, लेकिन बेहतर होगा कि अगर आप अपना नोट्स बढ़िया से बनाएँ तो आपको रिवीजन करने में ज्यादा आसान होता है, ठीक। तो सबसे पहली बात एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, मैंने अभी आपको जो बातें बताई। सबसे पहले आपको शब्द देखना है, पासेस या क्रॉसेस या पार करने का सब। ऐसे केस में जो लेंथ ऑफ Train है उसके ऊपर आधारित प्रश्न होता है, क्योंकि इसमें आपको जब एक Train को किसी चीज को पार करना है तो Train को कुछ और नहीं बल्कि अपने खुद की लेंथ को पार करनी होती है। अगर यहाँ एक platform आ गया, जैसे कि ये सेकंड कंडीशन हो गया, तो Train को अपने लेंथ के साथ साथ इस platform के लेंथ को भी पार करना होगा। तो वो मैं अभी आपको बताऊँगा ऐसे कंडीशन में करना क्या है। तो डिस्टेंस यहाँ पर Train का लेंथ हो जाता है। तो ये पासेस क्रॉसेस वाला वर्ड जो है ये आपको बताएगा कि लेंथ ऑफ Train आधारित प्रश्न है।
ऑब्जेक्ट वन हमेशा एक मूविंग Train होगा, ऑब्जेक्ट टू के चार कंडीशन बन सकते हैं जो मैं अभी आपको लिखाऊँगा एक एक करके, ठीक है। तो इतना ही थ्योरी पार्ट है। और एक चीज जो आपको यहां पर खास ध्यान रखनी है, जो मैंने आपको पहले बताया कि किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना और मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना। जब आप किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में जा रहे हैं तो गुणा करना होता है पांच बटे अट्ठारह से, और मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में मल्टीप्लाई करना, मतलब कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई करना होता है अट्ठारह बटे पांच से। इस मल्टीप्लिकेशन फैक्टर को याद रखिए, ठीक। यहां से मैं बढ़ता हूं आगे, टाइप वन क्वेश्चन हम देखेंगे, जिसमें कि मैंने कहा है ऑब्जेक्ट वन Train है, पहला वस्तु रेलगाड़ी है जिसकी अपनी लंबाई है एल वन, जिसकी अपनी गति है एस वन, ठीक है। इस केस में जब ऑब्जेक्ट टू की जब बात हो रही है तो ऑब्जेक्ट टू एक ऐसा व्यक्ति है, यानी कि जो ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसका ना तो लंबाई है, ठीक है, ना ही उसका स्पीड है। जैसे कि दूसरे वस्तु ना के बराबर लंबाई है, जैसे कि खंबा, ट्रैफिक सिग्नल, पेड़, स्थिर व्यक्ति, स्थिर bike, pole post, traffic signal, tree, ये सारे जो है इसका ना तो लंबाई है और ना ही मूविंग है, यानी कि इसका स्पीड भी जीरो है, लेंथ भी जीरो है। ऐसे कंडीशन में, इस तरीके के प्रश्न में जब इस Train को, इस ऑब्जेक्ट को पार करना है, उस केस में दूरी आपकी L1 हो जाएगी। L1 क्या है तो पहले वाले Train की लंबाई, स्पीड S1 हो जाएगी जो कि है पहले वाले Train की, यानी कि पहले वाले ऑब्जेक्ट की स्पीड, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है, डिस्टेंस और स्पीड ये होगा। सेकेंड वाले टाइप के क्वेश्चन में आता है टाइप टू में। टाइप टू में आपका जो है ऑब्जेक्ट जो है इसका लंबाई तो सेम है, स्पीड भी सेम है, ये चेंज नहीं होगा, ऑब्जेक्ट टू में चेंज होता है। तो ऐसी वस्तु जिसकी लंबाई तो है L2 लेकिन स्पीड नहीं है, S2 zero है, ऐसी वस्तुएं क्या हो सकती है, जैसे platform, tunnel, bridge, stationary train, stationary bus, ये सारी चीजें, जैसे कि platform, सुरंग, पुल, ठीक है, या फिर एक स्थिर रेलगाड़ी या स्थिर बस। ऐसे केस में डिस्टेंस जो है, अब जो दूरी आएगी वो दूरी ना सिर्फ Train को अपनी लंबाई पार करनी है बल्कि दूसरे ऑब्जेक्ट की भी अपनी लंबाई है, तो अपनी लंबाई प्लस दूसरे ऑब्जेक्ट की लंबाई दोनों पार करनी है, तो L1 plus L2 ये टोटल डिस्टेंस हो जाएगा, स्पीड S1 लगेगा जो कि स्पीड पहले वाली रेलगाड़ी की है, ठीक है। चलिए अब आते हैं टाइप थ्री में, जिसमें कि आपका वस्तु, पहला वस्तु जो है रेलगाड़ी, ये चेंज नहीं होगा, इसका अपना लंबाई है, इसकी अपनी लंबाई है और अपनी स्पीड भी है। लेकिन ऑब्जेक्ट टू की यदि मैं बात करूं तो नेग्लिजिबल है, लेकिन ऐसा वस्तु जिसका स्पीड है, स्पीड है लेकिन लंबाई नहीं है। जैसे एक व्यक्ति जो दौड़ रहा है, ठीक है, गतिशील व्यक्ति, बाइक या car, moving bike, moving cycle, या कोई व्यक्ति जो भाग रहा है या चल रहा है जो कि Train के डायरेक्शन में हो या ऑपोजिट डायरेक्शन, ऐसे केस में स्पीड जो है वो सापेक्ष स्पीड लगेगी, लेकिन दूरी जो है वो आपका पहले ही ऑब्जेक्ट का दूरी लगेगा, यानी L1 लगेगा, ठीक है। तो सापेक्ष गति का मतलब क्या होता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में जब चलेंगे तो स्पीड S1 plus S2 लगेगा, सेम डायरेक्शन में चलेंगे तो S1 minus S2 लगेगा। ये हमने इस वीडियो में कवर करके रखा है, इसके बारे में पहले ही मैंने आपको बताया इस वीडियो में, ठीक है। चलिए अब आते हैं फोर्थ टाइप ऑफ क्वेश्चन में, टाइप फोर में।
जिसमें दोनों के दोनों Train हो गए या बस हो गए, मूविंग Train मूविंग बस, यानी दोनों का लंबाई भी है L1 L2, दोनों का स्पीड भी है S1 S2। ऐसे केस में दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे को जब पार कर रहे हैं तो चाहे ये इसे पार करे या ये इसे पार करे, दोनों केस में लंबाई जो है यानी कि जो टोटल डिस्टेंस है उसको अपने दूरी के साथ साथ दूसरे वाले का दूरी भी पूरा करना है। तो डिस्टेंस तो L1 plus L2 ही होगा दोनों केस में, चाहे वो सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं चाहे वो ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, दोनों केस में डिस्टेंस जो है वो ऐड होता है L1 plus L2। लेकिन जो स्पीड है ये डिपेंड करता है कि ये ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं कि सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं। ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो स्पीड ऐड कर लो, सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो स्पीड को माइनस कर लो, ठीक है। यहां तक बातें समझ में आ गई, चारों कंडीशन समझ में आ गई। एक बार फिर से मैं आपको बताऊंगा कि एग्जाम में ये कह के नहीं आता है कि टाइप वन है टाइप टू है। ये मैंने आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाया है, आपके नोट्स के लिए बनाया है कि आपको क्वेश्चन देखकर समझ में आना चाहिए कि हमें डिस्टेंस लेना है तो क्या लेना है, स्पीड लेना है तो क्या लेना है। तो उसके चार कंडीशन है। पहले कंडीशन में दूरी जो है वो पहले वाले गाड़ी की दूरी और पहले वाले गाड़ी की स्पीड होगी। दूसरे वाले में दोनों की दूरी जुड़ जाएगी क्योंकि दोनों का लेंथ है, लेकिन स्पीड पहले वाले ऑब्जेक्ट का। तीसरे वाले कंडीशन की बात करूं तो लेंथ L1 केवल है पहले वाले का, लेकिन स्पीड जो है डिपेंड करेगा कि ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है कि सेम डायरेक्शन में। और चौथे वाले में दोनों का लेंथ जुड़ जाएगा, चाहे वो सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं या ऑपोजिट डायरेक्शन में, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। स्पीड जो है वो S1 plus S2 होगा सेम डायरेक्शन के लिए, और S1 minus S2, sorry S1 plus S2 होगा ऑपोजिट डायरेक्शन के लिए, और S1 minus S2 होगा सेम डायरेक्शन। इतनी बातें आपने नोट डाउन कर ली, ये मैं आपको पीडीएफ में भी प्रोवाइड करवा दूंगा। चलिए अब यहां से कुछ सवाल देखते हैं। A train takes 9 seconds to cross a pole. If the distance is the speed of train is 48 kilometer per hour, then what is the length of the train? Train जो है पोल को पार करती है 9 सेकंड में। अब आप खुद ही बताइए, एक Train है, इसकी लंबाई है, ये एक पोल को पार कर रही है, तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है? स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो जो चीजें हमने सीखा है वो एज इट इज रहेगा, वो बदलेगा नहीं। लेकिन डिस्टेंस क्या है, तो डिस्टेंस अब Train की लंबाई खुद की है, क्योंकि ऑब्जेक्ट वन की लंबाई होगी, मतलब लेंथ आएगा यहां से, स्पीड है 48 किलोमीटर पर आवर और आप टाइम डाल रहे हैं 9 सेकंड में, तो अगेन ये गलत है ना। आप यदि बताइए कि अगर आपने स्पीड किलोमीटर पर आवर में डाला तो टाइम को 9 सेकंड्स कैसे डाल सकते हैं? आपको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि आंसर आपका मीटर में दिया है, ठीक है, तभी जाके उत्तर मीटर में आएगा। तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए आपको पता है एक फैक्टर, वो फैक्टर क्या है, तो पांच बटे अठारह। तो मैं यहां से मल्टीप्लाई कर देता हूं, multiplied by five by eighteen, ठीक। इसको यदि मैं सॉल्व करूं, 9 से कटेगा दो बार, 2 से काटोगे 24 बार, 24 मल्टीप्लाइड बाय 5 होता है 120 मीटर, ठीक। तो इस Train की लंबाई क्या है, 120 मीटर है। बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आ गया? टाइप 1 क्वेश्चन है, लेकिन सवाल में दिया तो नहीं है कि मैं टाइप 1 हूं, लेकिन आपको समझना है यहां पर पहले ऑब्जेक्ट की लंबाई है, दूसरे की नहीं है, पहले का स्पीड है दूसरे का नहीं। तो यहां पर डिस्टेंस क्या होगा, वो लेंथ ऑफ फर्स्ट Train होगा, क्योंकि ये क्रॉस कर रहा है। किसे क्रॉस कर रहा है? तो एक दूसरे को पार करने का समय दिया हुआ है। हमेशा जो समय है वो पार करने का समय देगा। क्रॉस, ये जो 9 सेकेंड है ये इसको क्रॉस करने का समय देता है, ठीक। तो ऐसा कंडीशन आपको समझना है कि ये लेंथ पर आधारित प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है यहां पर Train से related. A train passes two bridges of length 500 meters and 250 meters in 160 seconds respectively. Then what is the length of the train? तो 100 सेकेंड और 60 सेकेंड में Train जो है 500 मीटर लंबे और, अ, 250 मीटर लंबे Train को पार करती है, यानी कि लम-, पुलों को पार करती है। तो Train की लंबाई क्या है ये हमें ज्ञात करनी है। देखिए इस सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन आप इसको समझिए कि यहां पर speed constant है कि नहीं। speed constant है क्योंकि यहां पर एक ही Train चल रही है और एक Train पहले दूसरे पुल को पार, पुल को पार कर रही है जो कि 500 मीटर लंबा है, और सेकंड केस में दूसरे पुल को पार कर रही है जो कि, अ, 250 मीटर लंबा है। मतलब डायरेक्टली यदि मैं स्पीड की बात करूं तो स्पीड जो हो जाएगा वो एक्स्ट्रा जो टाइम लगा, यहां से 40 सेकंड का टाइम लगा, और एक्स्ट्रा यहां पर जो डिस्टेंस कवर हुआ जो कि 250 मीटर का कवर हुआ। क्या मैं लिख सकता हूं कि Train की स्पीड इतनी है? Train की स्पीड हो जाएगी 25/4 मीटर पर सेकेंड। ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं? क्योंकि देखिए एक्चुअली यहां पर speed constant है, एक ही Train मूव कर रही है, लेकिन पहले केस में Train जो है एक दूसरे पोल को पार कर रही है, दूसरे केस में दूसरे पोल को। तो मैंने देखा कि दोनों में यहां पर 40 सेकंड ज्यादा लग रहे थे पहले वाले पुल के लिए, और वहां पे 250 मीटर ज्यादा, तो 250 डिवाइडेड बाय 40 किया तो 25/4 मीटर पर सेकंड Train की स्पीड आ गई। तो स्पीड पर आधारित क्वेश्चन होता तो डायरेक्टली हम इसको सॉल्व कर लेते, बट लेंथ पर आधारित है तो आपको यह समझना है कि अगर इसकी स्पीड इतनी है तो अगर मैं यहां पर कोई भी कंडीशन ले लूं, 100 सेकंड वाले कंडीशन ले लूं, 100 सेकंड वाले कंडीशन ले लूं, तो डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। तो डिस्टेंस क्या होगा, अगर यहां पर 25/4 की स्पीड है, अगर मैं इसे 100 से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहां से जो डिस्टेंस कवर हो रहा है वो हो रहा है 625 मीटर्स का, 625 मीटर्स का डिस्टेंस कवर हो रहा है। ये 625 मीटर क्या है? Train एक पुल को पार कर रही है, एक Train है, ये Train की अपनी लंबाई है, और एक पुल है, इसकी अपनी लंबाई है। पुल की लंबाई है 500 मीटर। ये जो डिस्टेंस निकल के आता है, ये डिस्टेंस आता है इस Train की लंबाई प्लस पुल की लंबाई, तो L plus 500 जो है, दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है 625 का। क्लियर? तो 500 दूसरे तरफ भेजोगे तो लेंथ जो आएगा वो 125 मीटर का आएगा, यानी Train की लंबाई जो है वो 125 मीटर हो जाएगी। क्या आपको मेरी बात यहां तक समझ में आ गई? ठीक।
इस तरीके से आपको समझना है कि स्पीड जो है वो कांस्टेंट था, तो एक्स्ट्रा जो डिस्टेंस कवर करना पड़ा वो 250 मीटर का डिस्टेंस कवर करने के लिए एक्स्ट्रा जो टाइम लगा वो 40 सेकंड का। तो हम यहाँ से स्पीड निकाल रहे हैं Train, Train का डायरेक्टली। उससे फिर हमने कोई भी एक कंडीशन, आप चाहे तो पहला कंडीशन लेना है तो पहला वाला, दूसरा कंडीशन लेना है तो दूसरा वाला, किसी भी एक कंडीशन से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि Train को कितना लेंथ है। क्योंकि दूसरे कंडीशन से भी आप कैलकुलेट करोगे तो 60 में इतना मल्टीप्लाई कर लेना, 60 में इतना मल्टीप्लाई करने पर 375 आएगा, जो कि 250 से 125 ज्यादा है, तो जो जितना ज्यादा है वो Train की लंबाई हो जाएगी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। A train with a uniform speed crosses a platform 162 meters long in 18 seconds, another platform 120 meters long in 15 seconds. What is the speed of train? तो यहाँ से दिया हुआ है एक Train समान गति से एक सौ बासठ मीटर वाले लंबे platform को 18 सेकंड में, 120 मीटर वाले दूसरे platform को 15 सेकंड में पूरी करती है। तो Train की स्पीड, मतलब देखिए ये सवाल थोड़ा ज्यादा आसान है क्योंकि एक ही Train है जो पहले एक platform को पार कर रही है और दूसरे केस में दूसरे platform को। तो स्पीड डायरेक्टली आप क्या देखेंगे कि इन दोनों में जो डिफरेंस है, एक्स्ट्रा जो डिस्टेंस कवर किया वो 42 का कवर किया, एक्स्ट्रा जो टाइम लगा वो 15 और यहाँ 18, 3 सेकंड का टाइम लगा। मतलब क्या हम ऐसा नहीं लिख सकते कि 42 मीटर पार करने में Train को 3 सेकंड लग रहे हैं, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं? क्योंकि एक्स्ट्रा जो डिस्टेंस कवर हुआ वो 42 का हुआ, एक्स्ट्रा जो टाइम लगा वो 3 सेकंड लगा। ठीक, तो ये स्पीड ऑफ Train हो गई, लेकिन ये मीटर पर सेकंड में और आंसर आपको किलोमीटर पर आवर में निकालना है, तो मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेता हूँ अट्ठारह बाय पांच, क्योंकि मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में लाने के लिए हमें अट्ठारह बाय पांच से मल्टीप्लाई करना होता है। तो भाई इसका वैल्यू कितना आएगा, अगर मैं इसे 3 से काट दूँ यहाँ पर तो 6 बार कटेगा, 240 प्लस 12 दो सौ बावन आएगा, डिवाइडेड बाय 5 है तो ये 50 बार कट जाएगा, दशमलव चार, ठीक, 50.4 ये आपका किलोमीटर पर आवर में आंसर आएगा, ठीक है ना, किलोमीटर पर आवर में। यहाँ तक समझ में आ गए। चलिए अब मैं बढ़ता हूँ आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे दिया हुआ है a train travelling at a speed of x kilometre per hour crossed a 200 metre long platform in 30 seconds and overtook a man walking in the same direction at a speed of 6 kilometre per hour in 20 seconds. What is the value of x? देखिए यहाँ पर दिया हुआ है x kilometre प्रति घंटे की रफ्तार से जो Train है जो कि 200 मीटर लंबे platform को 30 सेकंड में पार कर लेता है। दूसरी बात दी हुई है उसी दिशा में जब 6 किलोमीटर की गति से चल रहे व्यक्ति को पार करने में 20 सेकंड का समय लेती है। तो x का मूल्य क्या है इसको समझिए। अब देखिए इस सवाल को सॉल्व करना है तो आपको समझना होगा कि यहाँ पर हो क्या रहा है। एक Train है, इस Train की लंबाई हमें नहीं दी गई, लेकिन कह रहा है कि एक व्यक्ति है, इस Train की स्पीड जो है वो दी हुई है कि x kilometre per hour की, और एक व्यक्ति है जो कि सेम डायरेक्शन में चल रहा है जिसका स्पीड है 6 किलोमीटर पर आवर। तो ये व्यक्ति जो है इसको मैन मान लेते हैं एम, ये सेम डायरेक्शन में चल रहा है। अगर ये लेफ्ट टू राइट चल रहा है तो ये भी लेफ्ट टू राइट, कितने की स्पीड से, तो 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है। इसे पार करने में इसे जो समय लगता है वो 20 सेकंड्स का समय लगता है।
दूसरी बात दी हुई कि एक दूसरा platform है, इस platform की लंबाई हमें दी हुई है 200 मीटर लंबा platform. 200 मीटर लंबे platform को इस Train को पार करने में जो समय लगता है वो दिया हुआ है, और ये जो समय है ये समय है 30 सेकंड्स का, 30 सेकंड का, ठीक है। तो अब बताइए कि कैसे x को निकाला जाए। तो देखिए यहाँ पर आपको दो अलग-अलग इक्वेशंस यहाँ पे बनाने होंगे। पहला इक्वेशन इन दोनों का बनेगा, दूसरा इन दोनों का बनेगा। हमें क्या पता है, हमें पता है डिस्टेंस बराबर होता है भाई स्पीड इंटू टाइम, ये हमें पता है, ठीक। पहले कंडीशन में देख लेते हैं, जब Train इस व्यक्ति को पार कर रहा है उस केस में डिस्टेंस हो जाएगा एल, एल होगा, और एल का मान हो जाएगा, स्पीड है x kilometre का इसका और इसका 6 किलोमीटर का, तो सापेक्ष गति लगेगी क्योंकि यहाँ पर दोनों के दोनों मूविंग है, मतलब ये टाइप 3 क्वेश्चन बन गया जिसमें कि पहले वाले की भी गति है दूसरे की भी गति, लेकिन सेम डायरेक्शन है तो ये माइनस हो जाएगा x माइनस ऑफ 6, और क्योंकि ये किलोमीटर पर आवर है मल्टीप्लाइड बाय पांच बाय अट्ठारह करोगे मीटर पर सेकंड में आएगा, और यहाँ पर 20 सेकंड से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब सेकंड वाले कंडीशन की बात करें तो L plus दो सौ आ जाएगा, ये L plus two hundred, ठीक, इज इक्वल टू, अब सेकंड वाले केस में स्पीड जो है केवल x हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर केवल एक मूविंग है, और मल्टीप्लाइड बाय पांच बाय अट्ठारह भी तो करना होगा क्योंकि यहाँ पर किलोमीटर पर आवर में है और यहाँ पर टाइम जो है वो सेकंड में है और ये 200 मीटर में है, तो इसलिए पांच बाय अट्ठारह मल्टीप्लाइड बाय थर्टी करना होगा, तीस, ठीक है। अब देखिए इन दोनों को सॉल्व करना है, हमें क्या निकालना है, हमें x चाहिए। तो बताइए सबसे बढ़िया तरीका क्या होगा x निकालने का। यदि मैं इन दोनों को माइनस कर दूं तो माइनस करने पर ये L और L cut जाएंगे, तो ज्यादा आसान है कि आप इसको माइनस कर दीजिए। तो माइनस करने पर राइट हैंड साइड में वैल्यू 200 आएगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो अब देखिए पांच बाय अट्ठारह एक्स, पांच बाय अट्ठारह एक्स तो कॉमन है, तो मैं पांच बाय अट्ठारह एक्स को कॉमन निकाल लेता हूं। यहां पर 30 मल्टीप्लाई हो रहा है, यहां पे 20 मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी दोनों को मल्टीप्लाई करने पर यहां 10 आएगा। दूसरी बात आप देख रहे हैं कि इसमें से इसको माइनस किया जा रहा है, जब इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये वैल्यू जो है प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस, और ये 6 था ना, 6 था, और 6 में इतना फैक्टर फिर से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे पांच बाय अट्ठारह मल्टीप्लाइड बाय तीस होगा। देखिए कैलकुलेशन तो है, लेकिन इस कैलकुलेशन को भी आप माइंड में कितना ज्यादा कर सकते हैं उससे आपका स्पीड जो है वो बढ़ जाता है। अगर इसको 6 से काटोगे तो 3 बार कटेगा, ये 10 बार कटेगा, मतलब ये टोटल 50 बन गया। यहाँ पर जो वैल्यू है ये पूरा का पूरा 50 आ गया, ठीक, 50। इस 50 को यदि उठा के दूसरे तरफ लेकर आओगे तो ये 200 है, ये 50 है, तो ये जो वैल्यू है 150 बन जाएगा, 150, ठीक। और 50 यहाँ पर है, इसको मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे इससे तो 3 आएगा, मतलब x का जो वैल्यू है ये है अट्ठारह इंटू तीन, मतलब कि 54 है। ये किलोमीटर पर आवर में आएगा क्योंकि x को हमने किलोमीटर पर आवर में माना हुआ है, तो किलोमीटर पर आवर में इसका उत्तर हो जाएगा 54 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दो कंडीशन थे, Train जो है मैन को कवर मतलब पार कर रहा है, यहाँ पर Train platform को पार कर रहा है, दोनों कंडीशन को हमने देखा, जिसमें से L को हम एलिमिनेट करके x का वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इसके बाद अगले सवाल की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन यदि हम देखें तो यहाँ पर दिया हुआ है a train of 110 meter long is running at a speed of 60 kilometer per hour. How many seconds does it take to cross another train 170 meter long standing on a parallel track? तो देखिए 100 मीटर लंबा Train है जो कि 60 किलोमीटर की गति से चल रहा है। दूसरा Train जो है वो 170 मीटर का है, लेकिन ये है एक खड़ी हुई Train है, मतलब इसका कोई चाल नहीं है, रफ्तार नहीं, तो कितने सेकंड में इसे पार करेगा? तो सिंपल सी बात है, डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। इस केस में डिस्टेंस क्या हो जाएगा, इसका भी अपना लंबाई है, इसका भी अपना लंबाई है, तो दोनों लंबाई जुड़ जाएँगे ना। पहले वाले Train का लंबाई है 110, दूसरे वाले Train का लंबाई है 170। तो जब इस Train को इसे पार करना है तो दोनों जुड़ जाएँगे 110 और 170, जो कि हो जाएगा 280 मीटर। ये मीटर में है। स्पीड की बात करूँ तो स्पीड इसका 60 किलोमीटर पर आवर है, 60 किलोमीटर पर आवर। और टाइम की बात करूँ तो टाइम यहाँ पर सेकंड्स में है ना, टाइम कहाँ दिया हुआ है, टाइम आपको निकालना है। चलिए टाइम सेकंड्स में है, आपको निकालना है, तो इस टाइम को सेकंड्स में रखा हुआ है, इसको मीटर में रखा हुआ है, तो स्पीड को किलोमीटर पर आवर में नहीं रख सकते, इसे भी मीटर पर सेकंड में रखना होगा, तो इसमें मल्टीप्लाई करना होगा पांच बाय अट्ठारह से, और यहाँ से आपका टाइम इससे निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो सॉल्व करिए। अगर मैं छह से काटूं तो दस यहाँ पे, और ये तीन बार कटेगा, फाइव इंटू टेन, अच्छा चलिए ठीक है, एक दस है यहाँ पर तो दस जो है इससे काट जाएगा। अगर मैं टाइम की बात करूँ तो तीन से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 84 आएगा, 84 डिवाइडेड बाय पांच, तो सोलह दशमलव आठ सेकेंड्स, ठीक है, 16.8 सेकेंड्स सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, बीस सवाल का सही उत्तर है। ठीक, चलिए आशा करता हूं ये समझ में आया होगा। अगेन यहां पर जो है दोनों का लेंथ है, लेकिन स्पीड केवल एक ही का है, तो टाइप टू क्वेश्चन है। तो यहां पर आपको यूनिट्स का खास ध्यान रखना है, क्योंकि जब यहां पर हम कह रहे हैं कि अगेन यहां पर देखिए दूसरे Train को पार करने का समय दिया है, तो ये लेंथ पर आधारित प्रश्न है, तो इस वर्ड को देखना मत भूलिएगा कि पार करने का यानी कि क्रॉस करने का समय दे रहा है, लेकिन स्पीड एक ही का है और उसको हमें मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना जरूरी है, क्योंकि डिस्टेंस मीटर में दिया है, टाइम सेकंड्स में दिया है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। Find the length of the bridge which a train 130 meter long and traveling at 45 kilometer per hour can cross in 30 seconds. उस पुल की लंबाई ज्ञात करिए जिसको 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाले 130 मीटर लंबे वाले जो रेलगाड़ी है उसको 30 सेकंड में पार करती है। तो सबसे पहली बात आपको बताना है लेंथ ऑफ bridge, जो कि 130 मीटर लंबी रेलगाड़ी पार करेगी 45 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से 30 सेकंड में। तो देखिए डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम।
स्पीड दिया हुआ है आपको 45 किलोमीटर पर आवर, टाइम दिया हुआ है 30 सेकेंड में। तो डिस्टेंस हमें अगर मीटर में चाहिए तो पहले इसको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा, इसलिए मैं यहाँ पर पांच बाय अट्ठारह से मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है। अब देखिए, अगर 9 से काटा जाए ये दो बार कटेगा, ये 5 बार कटेगा, 2 से काटा जाए तो ये 15 बार कटेगा, ठीक है। ये 25 हो गया, 25 मल्टीप्लाइड बाय 15 करने पर 375 बनता है, तो 375 मीटर आ गया। मतलब देखिए Train तो 375 मीटर पार कर कर जाती है यहां पर इतने समय में, 30 सेकंड में, और यहां पर Train की लंबाई तो 130 मीटर ही है। मतलब अगर मैं इसमें 130 को माइनस करूं तो जो बचा हुआ वैल्यू है जो कि 245 मीटर, इतनी लंबी तो पुल हो जाएगी, 245 मीटर लंबी जो है वो पुल हो जाएगी। बात समझ में आ रही कि नहीं? अरे भाई देखिए, Train जो है, Train 130 मीटर की लंबाई है, यहां पर एक दूसरा पुल है जिसका लंबाई हमें नहीं दिया गया, तो जो डिस्टेंस होता है ये डिस्टेंस Train की लंबाई प्लस इतनी होती है, मतलब ये जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा 130 प्लस एल। इसका वैल्यू जो निकल के आया वो यहां पर आया 375 का। तो अगर आपको पुल की लंबाई एल चाहिए तो कैसे निकालोगे, 130 को दूसरी तरफ भेज के माइनस करना होगा, क्योंकि Train जो है इतने समय में इतना डिस्टेंस पार कर जाती है, Train की खुद की लंबाई तो 130 है, तो बचे हुए जो दूरी है वो क्या होगी, वो वही दूरी तो हो जाएगी आपके bridge की, जो कि है 245। ठीक, चलिए, दो Train है जो कि विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं, 150 मीटर और 120 मीटर लंबाई के हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस करते हैं 10 सेकंड में। If the speed of second train is 43.2 kilometre per hour then what is the speed of first train. देखिए यहां से समझिए, एक Train और ये दूसरी Train, ठीक, ये इस डायरेक्शन में चल रही है, ये दूसरे डायरेक्शन में चल रही है। पहले वाले की स्पीड एक सौ, सॉरी, जो लंबाई है वो 150 मीटर की है, दूसरे वाले की लंबाई 120 मीटर की है। तो यदि मैं आपसे पूछूं स्पीड क्या है, तो स्पीड होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। अब क्योंकि इसका भी अपना डिस्टेंस है, लेंथ है, इसका भी अपना लेंथ है, तो दोनों को ऐड करने पर 270 मीटर जो है टोटल लेंथ निकल के आएगा। ठीक, टाइम जो लग रहा है वो 10 सेकंड का लग रहा है, तो 10 से डिवाइड कर लेते हैं, तो ये एक्चुअली 27 मीटर पर सेकंड की स्पीड हो गई इसकी। क्या हो गई, 27 मीटर पर सेकंड की स्पीड हो गई। लेकिन आपको आंसर जो निकालना है वो किलोमीटर पर आवर में निकालना है। और दूसरी बात दी हुई है, यदि दूसरे Train की गति, मतलब इसका गति आपको दिया हुआ है 43.2 किलोमीटर पर आवर, तो इसकी गति क्या आपको निकालनी है। तो आपको ये समझना होगा, ये जो 27 मीटर पर सेकंड है वो relative speed है, जो कि इसका स्पीड प्लस इसका स्पीड होगा। साथ ही साथ अगर ये किलोमीटर पर आवर में तो ये मीटर पर सेकंड में नहीं रह सकता, इसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना होगा। मतलब पहले वाले स्पीड का स्पीड 1 प्लस दूसरे वाले Train का जो स्पीड है, दोनों का सम इसका जो टोटल वैल्यू है वो इतना है 27, जिसको मैं यहाँ पर मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई कर लेता हूं। ठीक है, 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, 18 इंटू सात करना है। चलिए अगर मैं इसे पहले 70 है ना, मतलब 10 से मल्टीप्लाई करूं 270 आएगा, 8 से मल्टीप्लाई करूं 216 आएगा, दोनों को जोड़ने पर 486 आ रहा है कि नहीं, 486 आ रहा है टोटल, ठीक, और डिवाइडेड बाय 5 करना है। अगर मैं इसे 5 से डिवाइड करूं 9 बार कटेगा, ठीक, 9 टाइम्स करेगा 45 से, फिर 36 आ रहा है तो 7.2 किलोमीटर पर आवर। तो ये क्या है, ये है भाई सापेक्ष गति यानी कि relative speed. और relative speed का मतलब होता है S one plus S two, मतलब जो भी पहले वाले का स्पीड है प्लस दूसरे वाले का स्पीड आपको दिया था 43.2 बराबर इतना है, ठीक। तो अगर आपको पहले वाले का स्पीड चाहिए तो इन दोनों को माइनस करना पड़ेगा। तो स्पीड वन बताइए कितना आ जाएगा, 97.2 में से इतना माइनस कर लो तो पॉइंट टू पॉइंट टू कट गया, 7 में से 3 गया तो 4, 9 में से 4 गया तो बचा 5, तो 54 किलोमीटर पर आवर जो है पहले वाले स्पीड का, मतलब पहले वाले Train का स्पीड हो जाएगा 54। क्लियर है, यहां पर समझ में आ गई बात। तो हम क्या कर रहे हैं, पहले तो हम देखें कि relative speed कितना है, और relative speed जो है वो ज्यादा आ रहा है, यानी कि 27 आ रहा था, उसको पहले हमने क्या किया, कन्वर्ट किया तो यहां पर 97.2, तो ये ज्यादा आ रहा था। और क्यों ज्यादा आ रहा है, क्योंकि दोनों की स्पीड ऐड हो जाती है, एक लेफ्ट टू राइट जा रहा है तो दूसरा राइट टू लेफ्ट जा रहा है, ठीक है। विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं तो विपरीत दिशाओं में चलने पर स्पीड जो है वो ऐड हो जाता है ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो उसी चीज को हम यहां पर यूज कर रहे हैं सापेक्ष गति में, ठीक है। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आपके स्क्रीन के ऊपर है, दिया हुआ है कि two trains 165 metre and 135 metre long are running at a speed of 70 and 38 kilometre per hour in opposite direction in parallel track, the time in which they will cross each other. तो देखिए इस सवाल में करना क्या है, यहां पर आपको बताना है कि ये कितने समय में क्रॉस करेंगे एक दूसरे को। तो आप सीधी सिंपल सी बात जानते हैं कि डिस्टेंस जो होता है ये होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम, या टाइम जो होता है वो होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। दूसरी बात यहाँ पे दिया हुआ है पहले वाले का लेंथ और दूसरे वाले का लेंथ, जो कि आपका दोनों का लेंथ है वो ऐड हो जाएंगे, चाहे वो सेम डायरेक्शन में हो या ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो ओवरऑल जो डिस्टेंस कवर करना है वो है 165 प्लस 135, जो कि हो जाएगा 300 मीटर का। मतलब इन्हें जो दूरी तय करनी है वो 300 मीटर की दूरी तय करनी है, और क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड ऐड हो जाता है, ये वाला ये वाला स्पीड ऐड हो जाएगा। मतलब इन दोनों का relative speed अब 108 किलोमीटर प्रति घंटे की है। तो यहां से जो टाइम निकालना है आपको, उत्तर जो निकालना है वो सेकंड्स में निकालना है। मतलब अगर मैं ये मान लूं कि ये सेकंड्स में है, ये मीटर्स में, तो ये किलोमीटर पर आवर में कैसे हो सकता है? तो मुझे इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई करना होगा पांच बाय अट्ठारह से, ठीक। चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे। 18 से ये 6 टाइम्स कटेगा, सिक्स इंटू फाइव थर्टी होता है, तो 30 इसको काटेगा 10 बार, मतलब टाइम जो निकल के आ रहा है वो 10 सेकंड हो जाएगा, ठीक। 10 सेकंड में ये Train जो है एक दूसरे को पार कर लेंगे। क्लियर? तो ऑपोजिट डायरेक्शन में आपका स्पीड ऐड होता है, साथ में आपका डिस्टेंस तो ऐड होता ही है, चाहे वो ऑपोजिट हो चाहे सेम डायरेक्शन। अगर दोनों का लेंथ है तो हमेशा ऐड होगा, ठीक।
Two trains 200 meters and 150 meter long running in parallel rails in same direction at a speed of 40 and 50 45 kilometer per hour. Time taken by the slower train to cross the faster train. तो यहाँ से दिया हुआ है, देखिए दो Train है जो कि 200 मीटर और 300 मीटर, ए, 150 मीटर लंबे हैं। तो चाहे ये सेम डायरेक्शन में चाहे चले, चाहे ऑपोजिट डायरेक्शन में चले, डिस्टेंस बराबर स्पीड इनटू टाइम होता है। यहाँ पर आपका जो डिस्टेंस हो जाएगा वो अगेन ऐड होंगे, ये दोनों तो ऐड होंगे जो कि 350 मीटर्स का डिस्टेंस है। लेकिन जब ये सेम डायरेक्शन में चलते हैं, ठीक है, सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं मतलब समान दिशाओं में चल रहे हैं, तो स्पीड 45 और 40 का उल्टा हो जाएगा, मतलब कि डिफरेंस हो जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस हो जाएगा 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड। तो आपने कभी अनुभव भी किया होगा जब दो Train पैरेलल ट्रैक पे चल रही है तो ऐसा लगता है कि स्पीड स्लो हो गई है, या कभी-कभी ऐसा लगता है कि Train रुक तो नहीं गई, क्योंकि अगर सेम स्पीड से चल रहे हैं तो ऐसा लगता है कि दोनों Train रुकी हुई है। लेकिन जब आप दूसरे तरफ देखेंगे तो जब पेड़ वगैरह और बाकी चीजें पीछे चलती होती है तो समझ में आता है Train तो मूव हो रही है। लेकिन जब दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, सेम स्पीड से चल रहे हैं, तो ऐसा कभी-कभी लग जाता है कि ये रुकी तो नहीं हुई। और अगर एक Train की स्पीड ज्यादा है, दूसरी की थोड़ी कम है, तो ऐसे केस में स्पीड जो है वो माइनस होता है, लेकिन थोड़ा कम ही दिखाई देता है। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये तो 45 पे चल रही है, प-, 40 पे चल रही है, बट एक्चुअली अगर आप इन दोनों गाड़ियों में बैठेंगे तो आपको लगेगा दूसरे Train देखने पर कि स्पीड कम है, जो कि है यहाँ पर 5 किलोमीटर पर आवर की, ठीक। और यहाँ पे टाइम निकालना है जो कि सेकंड्स में है, तो आप जानते हैं इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा फाइव बाई एटीन मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकेंड में, ठीक। पांच हम पांच पच्चीस हो गया, 25 इसको काटोगे तो 14 आएगा, मतलब टाइम जो है वो है चौदह इंटू अट्ठारह, चौदह इंटू अट्ठारह के बीच में 16 आता है, तो 16 का स्क्वायर माइनस 2 का स्क्वायर कर सकते हैं। ये सारे कैलकुलेशन ट्रिक मैंने पहले वीडियो में बताया। तो 256 माइनस 4 करोगे तो 252 सेकेंड्स आ जाएगा, ठीक। ये सवाल का सही उत्तर है डी ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक दो सवाल और देखेंगे। जैसे यहां दिया हुआ है, two trains are moving in on a parallel track but in opposite direction. A person sitting on the train moving at a speed of 80 kilometer per hour passes the second train in eighty, 18 seconds. If the length of the second train is 100 meter, what is the speed in kilometer per hour? दो Train समानांतर पटरियों पर चल रही है लेकिन विपरीत दिशाओं में चल रही है। देखिए यहां पर एक Train है और यहां पर दूसरी Train है, ठीक। यहां पर ये दोनों विपरीत दिशाओं में चल रही है, मतलब एक लेफ्ट टू राइट चल रही है तो दूसरी राइट टू लेफ्ट चल रही है। एक 80 किलोमीटर की गति से चलते हुए Train में बैठा हुआ व्यक्ति है, दूसरे Train को 18 सेकंड में पार करता है। अब यहां पे थोड़ा सा चौकन्ना रहना है। पहले तो बोल दिया कि दो Train है, लेकिन एक दूसरे को पार कौन कर रहा है? इस 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहे हुए Train में एक व्यक्ति बैठा हुआ है। ये व्यक्ति जो है, यानी इसका स्पीड तो 80 किलोमीटर पर आवर ही होगी। अरे भाई, जब व्यक्ति इसमें बैठा दिया आप, तो व्यक्ति की स्पीड तो इतनी हो जाएगी। अब इस दूसरे Train को पार कौन कर रहा है? तो दूसरे Train को ये व्यक्ति पार कर रहा है, ठीक। ये Train पार नहीं कर रहा है, क्योंकि देखिए 80 किलोमीटर में चलते हुए Train पर बैठे हुए व्यक्ति दूसरे Train को 18 सेकंड में पार करता है, जिसकी लंबाई जो है, इसकी लंबाई जो है 1000 मीटर दी हुई है।
यहां तक समझ में आ गई? देखिए, a person sitting in a train moving at 80 kilometre per hour, ठीक है, passes the second train in 18 second. तो कौन पास करता है? सब्जेक्ट है भाई एक पर्सन। ये बाकी सारी चीजें आपको कहानी दी हुई है, लेकिन ये व्यक्ति जो है उसको पार कर रहा है, तो आपको निकालना है if the length of second train is इतना, it's speed in kilometre per hour, ठीक। तो ऐसे केस में अब आपको समझना होगा कि यहां पर जब हम लिखते हैं कि distance is equal to speed multiplied by time, अब बताइए डिस्टेंस होगा तो क्या होगा? आपको इस Train की लंबाई दी है क्या? आप कहोगे नहीं दी हुई है, उसकी जरूरत भी नहीं है, क्योंकि यहां पर जो पहला पहला जो ऑब्जेक्ट है वो अब है ये व्यक्ति, और ये व्यक्ति जब इसको पार कर रहा है तो डिस्टेंस क्या है? इस Train की लंबाई, ना कि इस Train की लंबाई। क्योंकि आप इस, इस गाड़ी को हटाकर ऐसा मान सकते हैं कि एक व्यक्ति है जो कि भाग रहा है सीधा सीधा 80 किलोमीटर की स्पीड से, तो जब इस, ये भाग रहा है तो इसको पार करने में क्या लगेगा, यहां पर डिस्टेंस तो 1000 रहेगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? तो यहां पर इस तरीके के क्वेश्चन से आप चौकन्ना रहिए कि किसके किसके बीच पर टाइम जो दिया हुआ है पार करने का दिया है। ये पर्सन दूसरे Train को पार कर रहा है, ना कि पूरा का पूरा Train. तो 1000 मीटर लगेगा जो कि केवल केवल दूसरे वाले Train की लंबाई है, ठीक। स्पीड क्या हो जाएगी? तो स्पीड यहां पर एड अप हो जाएगा, व्यक्ति की स्पीड 80 प्लस दूसरे वाले Train की स्पीड को S2 मान लेते हैं, और क्योंकि ये मीटर पर सेकेंड में है, इसको किलोमीटर पर आवर में नहीं रखा जा सकता, इसको पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करना होगा, और पार करने का समय भी 18 दिया हुआ है, ठीक। तो ये मीटर पर सेकेंड में आ गया, ये सेकेंड में है, मीटर में। अब इसको सॉल्व करिए, 18 से 18 कट जाएगा, 5 से इसको काटूं तो 200 बन गया, मतलब स्पीड 2 जो है वो हो जाएगा 200 माइनस अस्सी, मतलब कि 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है दूसरे Train की, ठीक। तो ऐसे क्वेश्चन से आप चौकन्ना रहिए। चाहे तो मैं एक और सवाल करा देता हूं ऐसा आपको। देखिए यहां दिया हुआ है, Renu was sitting inside a train A which was travelling at 50 kilometre per hour. Another train B whose length was 3 times the length of train A crossed her in opposite direction in 15 seconds. If the speed of train B was 58 kilometer per hour, then what is the length of train A? देखिए रेणु जो है Train ए के अंदर बैठी हुई है, ये Train ए है, रेणु जो है इस Train में बैठी हुई है। फिर बोला हुआ है कि जो 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रही है, 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये Train चल रही है, ठीक। और एक अन्य Train बी जिसकी लंबाई Train ए की लंबाई की 3 गुना है, मतलब अगर इसकी लंबाई एल है तो एक दूसरी Train है जिसकी लंबाई इसकी 3 गुना है, तो ज्यादा लंबी है ये Train, थ्री एल लंबाई है इसकी, ठीक है। ये ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रही है, विपरीत दिशा में, और रेणु जो है इसको पार करती है, रेणु इसको 15 सेकंड में पार करती है। कौन पार कर रहा है? देखिए जिसकी लंबाई Train ए के 3 गुना है ने उसे विपरीत दिशा में 15 सेकंड में पार किया। किसने पार किया भाई? Renu was sitting inside another train and crossed her, crossed her, ठीक है। तो कौन किसको पार कर रहा है? ये जो दूसरी लंबाई है वो रेणु को पार कर रही है, मतलब डिस्टेंस अभी क्या होगा, इस Train की लंबाई होगी थ्री एल की। तो इस चीज के लिए आप चौकन्ना रहिए, ठीक है। और इसकी गति दी हुई है कि ये 58 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है।
तो आपको निकालना क्या है, आपको पहले वाले Train की लंबाई निकालनी है, मतलब आपको तो एल का मान निकालना है, बट एक्चुअली जब डिस्टेंस लगाओगे तो थ्री एल लगेगा। डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। तो डिस्टेंस क्या है भाई, रेणु जो है, जो कि एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, ये रेणु को सेकेंड वाला Train पार कर रहा है, तो सेकेंड वाले Train की लंबाई जो है वो थ्री एल हो जाएगी। स्पीड जो है सापेक्ष गति लगेगी, तो आप बताइए स्पीड क्या है, इसका 50, इसका 58, क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं दोनों के दोनों जो है वो कहां चल रहे हैं, विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं। अगर ये विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं यानी कि ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, ये दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड एड अप हो जाता है। अगर ये 50 है तो ये 58 है, ये दोनों एड अप हो जाएंगे 108। और क्योंकि ये मीटर में निकालना है तो पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर लेते हैं किलोमीटर पर आवर को, तो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा। टाइम जो है वो 15 सेकंड है, ठीक है। बताइए भाई कितना वैल्यू आ रहा है। अगर इसको सॉल्व करें, 18 से 6 बार कटेगा, 3 से काटो तो ये 2 बार कटेगा, 2 इंटू पांच होता है 10, तो ये 150 मीटर आ रहा है, 150 मीटर्स। तो ये एल का मान निकला है ना कि थ्री एल का। मैंने एल का वैल्यू निकाला और आपसे एल का मान ही पूछ रहा था कि पहले वाली Train की लंबाई क्या है, तो पहले वाली Train की लंबाई एल है, यहां से 150 मीटर आ रहा है, मतलब डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पर बताया, मैं यहां पर दो चीजें नई कवर करूंगा, जो कि है सबसे पहले तो relative speed, सापेक्ष गति जो कि हमने देखा, दूसरे Train के ऊपर आधारित जो प्रश्न आपके सवाल जो आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। आशा करता हूं इस वीडियो को देखने से आपके time speed distance के सारे सवाल बन जाएंगे जो आपके एग्जाम के लेवल के हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में इससे लेवल ऊपर नहीं जाएगा। सारे पैटर्न ऑफ क्वेश्चन मैंने इसमें कवर करके रखा हुआ है, ठीक है। जहां तक एक और जो आपका सवाल बचा हुआ है वो है बोट एंड स्ट्रीम का, जो कि मैं आपके इसके थर्ड पार्ट ऑफ वीडियो में कवर करूंगा, जो कि इस वीक में नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें मैं आपको ये कवर करवा दूंगा कि बोट एंड स्ट्रीम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो उससे बन जाएंगे आपको, वो देखने से, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहाँ पे रोकता हूं। अगर आपको हमारा ये यूट्यूब चैनल पसंद आ रहा है, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि आपके फ्री ऑफ कॉस्ट जो कोर्स, कोर्स चल रहा है उसको हम और अच्छा बेहतर करें और अच्छा बेहतर कंटेंट आपको प्रोवाइड करें। थैंक यू सो मच। इस वीडियो में इतना ही।